नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GYAN SAMMAAN के मंच पे। हम लोग यहाँ पे मैथमेटिक्स देख रहे थे और इस क्रम में हम लोग नंबर सिस्टम कंप्लीट कर लिए हैं। इसके अलावा HCF and LCM, third हमने देखा था Percentage, next Profit and Loss, और आज हम लोग देखेंगे आपको ratio and proportion. Ratio और Proportion देखेंगे। देखिए हम लोग संख्या पद्धति देख चुके हैं, लघुत्तम, समापवर्त और महत्तम जो है देख चुके हैं, प्रतिशत देख लिए हैं और Profit and Loss देख लिए हैं। तो ये अर्थमेटिक के सारे बेसिक पिलर हैं। आज हम लोग ratio के बारे में थोड़ा कंसेप्ट देख लेंगे और इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम लोग देख लेंगे। जो लोग भी ये प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं, number system, HCF, LCM है, Percentage, Profit and Loss का, तो इसे आप ज़रूर जाके देख लें। वजह यह है इसका कि आगे आने वाली जितनी भी यहाँ पे हम लोग अभी यूनिट देखेंगे, जैसे आप SI CI देखेंगे या आप टाइम एंड वर्क देखेंगे, इन सब चैप्टरों में इसका कंसेप्ट डायरेक्टली यूज किया जाएगा। Ratio डायरेक्ट यूज होगा आपको, Profit and Loss यूज होगा, Percentage यूज होगा। तो इन सब चैप्टरों को आप ज़रूर पहले जाके देख लें। ये सब लेक्चर जो है इसका लेंथ थोड़ा सा लंबा है, तो इसे आप चाहें तो अपने कंफर्टेबल जोन में रह के स्पीड फास्ट करके देख सकते हैं। तो इस सबको ज़रूर देख लें। इसके बाद आप यहाँ पे ratio and proportion को देख सकते हैं। बेसिक ratio and proportion बिल्कुल अलग ही आपको चैप्टर है, तो अगर ये आप प्रीवियस कुछ चैप्टर नहीं देखे हैं तो इसका कोई ज़्यादा लिंक इससे है नहीं, बट आगे आने वाले चैप्टर में इसका जो है काफ़ी उपयोग है। ठीक है, तो आप लोग जो है इस सारे चैप्टर को देख लेंगे। प्लेलिस्ट में ये अवेलेबल है, मैं लिंक जो है आपको प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके अलावा एक इन्फॉर्मेशन और आपके लिए, फिजिक्स जो लोग भी फिजिक्स में जिनको भी प्रॉब्लम आती है, मैं साइंस का जो है पार्ट एक फिजिक्स है, आप सभी को पता ही है, तो यहाँ पे जो है आठ लेक्चर अपलोड किए गए हैं विथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ ही जो है आपको वहाँ पे बताया गया है। ये आप लेक्चर कंप्लीट कर लेंगे तो आपको कोई इशू नहीं आएगा। यदि आपको मैथमेटिक्स और फिजिक्स से यदि कोई इशू आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कोई क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है, तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, या मैं टेलीग्राम ग्रुप का जो है लिंक इस पे आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इस लेक्चर में आपको टेलीग्राम ग्रुप का जो है लिंक प्रोवाइड करूंगा, तो आप वहां भी लिख सकते हैं। तो आप सभी जो है परेशान बिल्कुल नहीं होइएगा। कोई भी यदि डाउट आता है इन सब के अलावे तो मैं उसको क्लियर करूँगा। जिन लोगों का भी डाउट आएगा मैं सारे को जो है एक सेपरेट लेक्चर में चैप्टर से रिलेटेड मैं क्लियर कर दूंगा। तभी आप इस लेक्चर को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करें। लेक्चर को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, साथ साथ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। BPSC की जो स्पेशल तैयारी करते हैं उनके लिए यहाँ पे जो है एक ट्रेंड एनालिसिस का वीडियो अपलोड है, जो पूर्ण विश्लेषण है, संपूर्ण विश्लेषण है। इससे पहले आप जो है ऐसे विश्लेषण आप सोचे नहीं होंगे, तो एक आपको नया ही मार्गदर्शन देगा, इसको ज़रूर देख लेंगे जो भी 68 और 69 का प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी यहाँ पे अपलोड किए गए हैं। स्पेशली मैं साइंस की बात करूँ तो उसे आप एक बार जाके देख लेंगे, आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सिद्ध होगा। ठीक है, चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना यूनिट ratio. चलिए मैं जो ये अभी बुक कवर कर रहा हूँ, कंसेप्ट जो है यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, तो उसके लिए रेफरेंस बुक क्या यूज कर रहा हूँ, दृष्टि पब्लिकेशन की बुक है। तो बाकी आप सबको पता ही होगा कि कंसेप्ट जो है सेम ही होता है। ठीक है, कंसेप्ट में कुछ खासा अंतर होता नहीं है। ठीक है, तो एक क्या होता है, ratio क्या होता है, चूँकि जीरो टू हीरो सीरीज है इसलिए मैं बेसिक बेसिक भी छोटी छोटी बातें यहाँ से आपको डिस्कस कर देता हूँ। तो ratio का मीनिंग क्या होता है, ये अनुपात होता है, दो राशियों का परिमाण की तुलना की जाती है। क्या की जाती है, तुलना की जाती है ratio में बेसिक। अब तुलना का मतलब, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है पाँच सौ रुपया अर्न कर रहा है, कोई व्यक्ति पाँच सौ रुपया अर्न कर रहा है, एक दूसरा व्यक्ति कोई दो सौ रुपया अर्न कर रहा है। ठीक है, तो पूछा जाता है, मान लीजिए कोई व्यक्ति है ए और ये कोई बी है, तो ए जो है और बी का आप बताइए तुलना करके कि इनका अनुपात क्या होगा। ठीक है, तो इनसे क्या किया जाता है, इनका तुलना किया जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, फाइव हंड्रेड और डिवाइड टू हंड्रेड। तो यहाँ पे देखिए क्या आ गया, फाइव डिवाइड टू यानी फाइव ratio टू। यानी इसका मतलब क्या हुआ, जो ए व्यक्ति है और जो बी है, तो ए जो है बी से आप देख सकते हैं कि ये फाइव यूनिट कवर कर रहा है और दो यूनिट कवर कर रहा है। इसका मतलब ये जो है बी से आपको क्या है, थ्री यूनिट ज़्यादा कवर कर रहा है। तो बेसिक आपका ratio क्या होता है, कंपेरिजन बिटवीन टू क्वांटिटी। ठीक है, तो कंपेरिजन हम लोग यहाँ पे करते हैं और इसका सिंबल जो ratio का होता है, देखिए जैसे मुझे लिखना है दो ratio तीन, तो मैं लिखूंगा दो ratio तीन। तो ये क्या होता है इसका, ये इसका सिंबल होता है, ठीक है। ये छोटी छोटी बातें हैं, आप सभी को पता ही होगी मैक्सिमम लोगों को, ठीक है। ये ratio होता है। अब इसका कोई मात्रा या इकाई नहीं होता है ratio का, ठीक है। बेसिक कहानी ये है कि जब भी कंपेरिजन किया जाता है, तुलना किया जाता है, तो सेम क्वांटिटी से किया जाता है। जैसे मैं बोला टू हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, और फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, इसका ratio बताइए। तो देखिए मैं टू हंड्रेड जो है रुपीज़ लिखा और फाइव हंड्रेड रुपीज़ लिखा, ठीक है, तो रुपीज़ से रुपीज़ कैंसिल हो जाता है, तो क्या होता है, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। अच्छा, ऐसा नहीं होगा मैं बोलूँगा टू हंड्रेड रुपीज़ और फाइव किलोमीटर, इसका ratio बताइए, तो ऐसा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, क्योंकि कंपेरिजन क्या होता है, हमेशा सेम क्वांटिटी में होता है, ठीक है। तो सेम क्वांटिटी में हम लोग कंपेरिजन करते हैं, तो रेस का जो है किलोमीटर से कोई कंपेरिजन नहीं होगा, तो हमेशा क्या होगा, आपको यूनिट सेम ही होगा। अच्छा, कैसे हो सकता है, जैसे दो किलोमीटर का जो है हम कंपेरिजन करेंगे किससे, फाइव किलोमीटर से, यानी यूनिट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। अच्छा, यूनिट जब भी सेम होगा तो आप सभी को पता ही है, यूनिट जब भी सेम होगा तो क्या होगा कहानी, तो यूनिट जो है ये कैंसिल हो जाएगा। तो ये जो आपको ratio होता है हमेशा क्या होता है, ये यूनिट लेस होता है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। तो बेसिक सी इतना ही सी बात थी। अब चलिए हम लोग जो है ज़्यादा यहाँ पे टाइम जो है गंवाते नहीं है, सीधे हम लोग क्वेश्चन पे आने की कोशिश करेंगे। अब जैसे मान लीजिए आपको जो है ए अपन बी है, इसको ratio में लिखना है तो क्या लिखिएगा, ए ratio बी, सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे जैसे एक क्वेश्चन आपको दिख रहा है, ध्यान देंगे, रमेश तथा सुरेश के पास क्रमशः बीस और इक्कीस सिक्के हैं, अर्थात रमेश तथा सुरेश के बीच सिक्कों का अनुपात क्या है, बीस ratio इक्कीस है, ठीक है। तो इसको कैसे लिख देंगे, बीस अपन इक्कीस, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब देखिए एक दफ्तर में जो है सौ लोग काम करते हैं जिनमें तीस महिलाएं हैं, तो बताइए पुरुष और महिलाओं की संख्या का अनुपात क्या है। अब देखिए दफ्तर में कुल लोग काम करने वाले कितने हैं, सौ हैं। यहाँ पे दिया है महिलाओं की संख्या, महिलाओं की संख्या कितनी दी है, तीस, तो पुरुषों की संख्या क्या निकल जाएगा, सिंपल सी बात है, टोटल में से आप महिलाओं की संख्या निकाल देंगे तो सौ माइनस तीस सत्तर निकल गया। अब आपसे पूछ रहा है कि आप बताइए पुरुष और महिलाओं की संख्या का अनुपात क्या होगा, तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, पुरुष और महिलाओं की संख्या का अनुपात। तो पुरुषों का संख्या कितना था, सत्तर, महिलाओं का कितना है, तीस, ठीक है। तो ये एक शून्य से एक शून्य कैंसिल हो गया और ये क्या आ गया आपका सात ratio तीन, यानी सेवन अनुपात तीन आपका आ गया। तो सिंपल सा यही है आपको ratio, ठीक है।
अब ये इसमें जो है चैप्टर को कॉम्प्लिकेटेड किया गया है, ठीक है, कि आप बताइए कि अब ये ratio कितने तरह का होता है, वर्गानुपात होता है, वर्गमूला अनुपात होता है, घन अनुपात होता है, घनमूला अनुपात होता है। यानी सिंपल बेसिक कहने का मतलब ये है कि वर्गों का अनुपात, जैसे हम मैं लिख दे रहा हूँ टू का स्क्वायर और थ्री का स्क्वायर, इसका अनुपात निकालिए, ठीक है, तो ये हो गया आपका वर्गानुपात, ठीक है। तो इन सब में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग निकलते हैं। एक टर्म आता है आपको, जैसे मान लीजिए दो संख्या दिया है और उनके व्युत्क्रम के बीच का अनुपात आपको निकालना है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए दो संख्या दिया ए और बी, ठीक है, तो इनको जो है व्युत्क्रम यानी विलोना अनुपात निकालना है, तो आपको सिंपल क्या करना है, ए को वन बाई ए लिख दीजिए और बी को वन बाई बी लिख दीजिए, ठीक है। तो चूंकि आपको पता ही है कि ए का वन बाई ए होता है और बी का वन बाई बी होता है, तो देखिए सिंपल सा क्या हो जाएगा, हमें क्या करना है, दो संख्याओं का उसके अपोजिट का ratio निकालना है। तो ए को क्या लिखेंगे आप उल्टा वन बाई ए, बी को क्या लिखेंगे वन बाई बी। चलिए इसका ratio निकालिएगा तो ऊपर क्या हो जाएगा वन बाई ए और नीचे वन बाई बी, कोई दिक्कत नहीं है, वन बाई ए लिखेंगे और ये बी ऊपर चल जाएगा, बी अपन ए, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, यानी अब ratio क्या आ जाएगा इनका, बी ratio ए। क्लियर हो गया होगा, मैं फिर से एक बार बता देता हूँ। देखिए जब भी कोई दो क्वांटिटी है, कोई ए है और बी है, आपको बताना है कि इसके अपोजिट का ratio बताइए। तो सबसे पहला तो काम आपका ये हो गया कि इसका अपोजिट क्या होगा, तो ए का अपोजिट क्या होगा वन बाई ए, बी का जो अपोजिट क्या हो जाएगा वन बाई बी। अब आपको ratio बताना है, हमने बताया था ratio के लिए क्या करना है। अब आपको क्या निकालना है क्वेश्चन में, ए ratio बी क्या होगा, ए के स्थान पे आप देखें तो क्या है वन बाई ए है, ठीक है, तो आप ऐसे ही लिखते हैं ए बाई बी, ए के पोजीशन पे क्या है वन बाई ए है, तो वन बाई ए लिख देंगे, डिवाइड का सिंबल, बी के पोजीशन पे क्या है अब वन बाई बी है, तो वन बाई बी लिख दिए। अब देखिए one by A as it is रहता है। अच्छा मैं इसको बताया था नंबर सिस्टम ही आपको बता दिया था कि कैसे इसको लिखते हैं। जैसे देखिए किसी किसी को समझ में नहीं आ रहा होगा, देख लेंगे यहाँ पे, जैसे A by B format C by D अगर लिखा है तो इसको कैसे हम लोग लिखेंगे, तो ये ऊपर वाला जो होता है इसको एज इट इज लिख देते हैं, ए डिवाइड बी इन टू, ये जो नीचे वाला होता है ना इसको अपोजिट करके लिख देते हैं, ये डी ऊपर चला जाएगा और सी नीचे आ जाएगा, यही आपको फॉर्मेट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ध्यान देंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए वन बाई ए है, ठीक है, तो ये जो है ए के बदले है और ये बी के बदले है, वन बाई बी है यानी सी है और ये डी है, तो हम क्या करेंगे सबसे ए बाई बी पहले लिख देंगे, तो हम लिख दिए A by B one by A into क्या करना है डी बाई सी करना है, यानी बी कहाँ चला जाएगा ऊपर चला जाएगा, तो ये हो गया डी बाई सी, ठीक है। तो डी बाई सी की जगह पे क्या लिखेंगे आप बी बाई वन लिखेंगे, तो यहाँ से क्या हो जाएगा बी बाई वन। अब बी बाई वन से वन कैंसिल हो गया, यानी ratio क्या आ गया आपका बी ratio ए, यानी अपोजिट का ratio क्या हो जाएगा जस्ट उसका अपोजिट चेंज हो जाएगा। सिंपल यही सब मेरा कहना था। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं।
तो बेसिक सा कंसेप्ट इस चैप्टर में यही था, ठीक है। ratio आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। अब जो है आपको मान लीजिए कॉम्प्लिकेटेड कुछ आ गया, उसका ratio निकालने का आ गया, जैसे मैं दे रहा हूँ, चलो तीन हम लोग ले लेते हैं, तो आगे इसमें दिया ही होगा तो हम लोग वहाँ पे इसको देख लेंगे। अच्छा ये देखिए जैसे एग्जाम्पल में दिया है जो मैं आपको अभी बताया, ठीक है, कि ये तीन ratio फोर का जो है विलोमन अनुपात क्या होगा। तो आपको इसके लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आप क्या कर दीजिए, जस्ट इसका उल्टा कर दीजिए, फोर ratio थ्री आ जाएगा, क्योंकि अभी हमने देखा था one by three one by four, जैसे ही आप जो है ये सॉल्व कर रहे थे तो क्या आ गया, अभी हमने क्या देखा था ए ratio बी का विलोमन अनुपात क्या आ गया था बी ए, तो इसीलिए मैं डायरेक्ट वो लिख दिया, ठीक है। अब कहीं कहीं ऐसा आ जाता है ना कि आपको ए ratio बी दिया है और सी ratio डी दिया है, तो आपसे पूछता है मिश्रित अनुपात बता दीजिए हमें, ठीक है। तो ए बी दिया रहेगा और बी सी दिया रहेगा, आपसे पूछेगा सॉरी सी डी दिया रहेगा, तो आपसे पूछेगा मिश्रित अनुपात तो कैसे बताएंगे। देखिए ए है, ए को लिख दिए, सी को ए के साथ लिख दीजिए और बी को डी के साथ लिख दीजिए, तो A C ratio B D, ये आपका क्या हो जाएगा, मिश्रित अनुपात हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होगा। अच्छा वैसे ही अगर तीन आ जाए, A ratio B, C ratio D, E ratio F, तब कैसे लिखेंगे, तो क्या कीजिए, फर्स्ट जो है ना, फर्स्ट डिजिट एक साथ लिख दीजिए और सेकंड डिजिट एक साथ लिख दीजिए, तो ये आपका तीनों अनुपात का ratio आ जाएगा। एग्जाम्पल देख लीजिए, क्लियर हो जाएगा। देखिए क्या लिखा है, एक ratio एक यहाँ पे, और फिर क्या है यहाँ पे एक ratio दो और तीन ratio चार, ठीक है। यहाँ पे कुछ गड़बड़ है ये क्वेश्चन, ठीक है, इसको नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। यहाँ पे ये है एक ratio दो, ठीक है, तीन ratio चार और पाँच ratio सात। इसका क्या लिखना है आपको, मिश्रित अनुपात लिखना है, तो कुछ नहीं करना है। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया है आपको, क्वेश्चन में दिया है एक ratio दो, दूसरा दिया है तीन ratio चार और नेक्स्ट दिया है पाँच ratio सात। अब बता रहा है कि इसका मिश्रित अनुपात निकल लिखना है, तो कुछ नहीं करना है आपको, ये फर्स्ट वाला जो डिजिट है इस तीनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक इंटू तीन इंटू पाँच, ratio का सिंबल दीजिए, और सेकंड वाला जो है आपको दिख रहा है ये सेकंड वाले को सेकंड वाले से और इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो इंटू चार इंटू सात, ये आपका आंसर आ गया। तो ये हो गया पाँच दिया पंद्रह, ratio कितना हो गया सात चौका अट्ठाईस दूना आपको छप्पन, ठीक है। तो ये पंद्रह ratio छप्पन आ गया, ठीक है, क्लियर है, यही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, और दो ratio का भिन्नों का पूर्णांक निकालना होगा तो आप निकाल ही लेंगे। देखिए जैसे मैं आपको ऑलरेडी अभी बता ही दिया, जैसे मान लीजिए ए बाई बी है, ठीक है, और एक आपको है सी बाई डी, ये दोनों का ratio निकालना है तो क्या करना है, कुछ नहीं, ए बाई बी में डिवाइड कर दीजिए सी बाई डी से, कोई दिक्कत नहीं होगा। ए बाई बी को तो एज it is लिखना ही है, और ये डी बाई सी हो जाएगा जो मैं थोड़ी देर पहले बताया, तो इसका ratio क्या आ जाएगा, A D upon B C. Simple सी कहानी है, ठीक है। अभी हम लोग क्वेश्चन देखेंगे तो वहाँ से आप सभी का क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, देखिए क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, टू अपन थ्री और फाइव अपन सेवन, इसका ratio निकालना है। कुछ नहीं करना है आपको, टू अपन थ्री लिखिए और डायरेक्ट क्या कीजिएगा, सेवन अपन फाइव लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो ये देखिए कितना हो जाएगा, सात दूना चौदह और पाँच तीन पंद्रह, ठीक है। मैं डायरेक्ट कैसे लिखा, क्योंकि ए बाई बी को ऊपर ही लिख दिया और सी बाई डी जो नीचे था तो डी बाई सी कर दिया, ठीक है। एक फॉर्मूला अगर आप समझ गए तो सारा काम आपका आसान हो जाएगा। चलिए ये सब चीज़ें थी। अब हम लोग जो है नेक्स्ट देखते हैं। तो हम लोग अभी ratio देख रहे हैं, ठीक है। मैं एक बात आपको इनिशियल में ही बता दिया हूँ कि कभी तुलना जो है सेम क्वांटिटी में होगा, इस बात का हमेशा ध्यान रखेंगे। अच्छा, कहीं क्वेश्चन में आपको आ जाए किलोमीटर, ठीक है, और मीटर, ठीक है, और आपसे पूछे कि ratio आप बताइए, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, किलोमीटर को मीटर में चेंज कर लेंगे, ठीक है, और ये मीटर, दोनों क्वांटिटी जब सेम होगा तभी आप ratio निकालेंगे, बात का ध्यान देंगे, ठीक है। समझ में आ गया होगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए यदि 500 ग्राम लिखा हुआ है, एक दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, 500 ग्राम और लिखा हुआ वन के जी, ठीक है। अब इसका ratio आपसे पूछ रहा है, बताइए, ठीक है, दोनों का। तो देखिए ये है ग्राम में, ये है केजी में, तो आप ratio अभी नहीं निकाल सकते हैं। तो आपको क्या करना होगा, इस ग्राम को केजी में बदल दीजिए, या दूसरा तरीका क्या है, केजी को ग्राम में बदल दीजिए, ठीक है। तो ग्राम को यदि केजी में बदल दीजिएगा तो ये क्या आ जाएगा, वन बाई टू। आप सभी को पता ही है कि एक के जी में एक हज़ार ग्राम होता है, तो पाँच सौ में वन बाई टू हो जाएगा, और ये अब वन हो गया। अब आप ratio निकाल सकते हैं क्योंकि दोनों क्या हो गया, के जी के जी। तो इस बात का ध्यान देंगे इस चैप्टर में, कभी डायरेक्टली जो है ऐसे ना करेंगे, यूनिट पहले देख लेंगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब ऐसे क्वेश्चन भी कभी-कभी एग्जाम में आते हैं आपको, तीन संख्याएं दी है, उनका अनुपात दिया है, ठीक है। तो तीन संख्या दी हो, उनका अनुपात दिया हो, जैसे देखिए कोई राशि एम है और ए बी सी में विभाजित किया जाता है, तो उसको विभाजित करने का तरीका बिल्कुल ही आसान है। आपको पहला भाग निकालना है, ठीक है, तो क्या कीजिएगा, पहला भाग इंटू जो भी आपका राशि दिया हो उसको कर दीजिएगा और तीनों को ऐड कर दीजिएगा। अभी हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, आप बना लेंगे इजीली। देखिए आप सभी को आता ही होगा, छोटी सी क्वेश्चन है। नौ सौ रुपया मान लीजिए और दो ratio तीन ratio चार में इसको विभाजित करना है, तो बताइए ये जो दो ratio वाला है इसका कितना भाग होगा। तो कुछ नहीं करना है, सिंपल दो ratio वाला को ऊपर लिख देना है, अच्छा, और ये तीनों को क्या करना है, आपको ऐड कर देना है। तो चार और तीन सात और दो नौ, यानी तीनों को क्या करना है, ऐड करके नीचे रख देना है। अब पहला वाला हमको निकालना है दो वाला, तो दो लिख दीजिए और टोटल को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका निकल गया। अब मान लीजिए हमको तीन वाला निकालना है, तो क्या करेंगे, फिर टोटल को नीचे रख देंगे और ये जो तीन है तीन को ऊपर रख देंगे और टोटल जितना है, टोटल कितना है यहाँ पे नौ सौ, तो टोटल को मल्टीप्लाई कर देंगे। अब तीसरा हिस्सा आपको निकालना है, तो टोटल को फिर से नीचे रखिए, टोटल कितना है नाइन है, फोर थ्री सेवन और टू नाइन, और कितना निकालना है आपको, फोर वाला, तो फोर लिखिए यहाँ पे, और टोटल कितना है नाइन हंड्रेड, तो नाइन हंड्रेड हो गया। आप देखिए ये नाइन से हो गया वन, तो ये कितना आ गया आपको दो सौ, ये कितना आ गया आपको तीन सौ, ये कितना आ गया आपको चार सौ, ठीक है। यानी इसके पास चार सौ है, तीन सौ और दो सौ, ठीक है, तीनों को ऐड कीजिएगा तो उतना ही। तो ये सिंपल सिंपल छोटी छोटी सी बातें हैं, आप सभी को पता ही होगा। अब एक ये क्वेश्चन जो है आपको दिक्कत करेगा तो मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ। देखिए क्वेश्चन पहले देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया है, यदि ए ratio बी दो ratio तीन के बराबर है, बी ratio सी जो है ये क्या दिया है चार ratio पाँच के बराबर है, और सी ratio डी जो है छः ratio सात के बराबर है। आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि A ratio B ratio C D का मान बताइए, ठीक है। क्वेश्चन सिंपल सा क्या दिया है, यहाँ पे आपको कितना ratio दिया है, देखिए पहला ये, ठीक है, दूसरा ये, और तीसरा आपको ये दिया है, यानी तीन ratio दिया है। ए ratio बी का दिया है ratio, बी ratio सी का दिया है, सी ratio डी का दिया है। आपसे पूछ रहा है कि A ratio B ratio C ratio D निकालिए। तो इस क्वेश्चन को आपको आप इजीली निकाल सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ। ए ratio बी कितना दिया है, सबसे पहले लिख लें कितना दिया है, दो ratio तीन, ठीक है। बी ratio सी कितना दिया है क्वेश्चन में, देखिए बी ratio सी दिया है चार ratio पाँच, ठीक है। और देखिए सी ratio डी कितना दिया है यहाँ पे, ये दिया है आपको छः ratio कितना दिया है, छः ratio सात, ठीक है। चलिए ये हो गया छः ratio सात। अब आपको सॉल्व करना है, इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आपको क्या निकालना है क्वेश्चन में, देखिए क्वेश्चन में आपको निकालना है A ratio B ratio C ratio D, यही आपको क्या करना है, फाइंड करना है, ठीक है, यही आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब देखिए आपको कुछ नहीं करना है ऐसे क्वेश्चन में। आपको क्वेश्चन में गिवन क्या क्या है क्लियर है, ए ratio बी दिया है, बी ratio सी दिया है, सी ratio. तो सबसे पहले आप ए लिख लें यहाँ पे, फिर आप बी लिख लें यहाँ पे, यहाँ पे सी लिख लें, सी लिख लेंगे और नेक्स्ट डी लिख लेंगे। अब देखिए सबसे पहले आपको क्वेश्चन में क्या दिया है, ए ratio बी कितना दिया है, दो ratio तीन, तो यहाँ आप लिख लेंगे दो और यहाँ पे लिख लेंगे तीन। अच्छा, अब बी ratio सी कितना दिया है, चार ratio पाँच, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे चार और ratio पाँच। अब देखिए सी ratio डी कितना दिया है, छः ratio सात, सी यहाँ पे है, डी यहाँ पे है, तो सी के जगह पे सिक्स और डी के जगह पे सेवन। बस इतना काम आपको कर लेना है। अगर ये आप कर दिए सही सही फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। मैं अभी तक क्या स्टेप किया देखिए, तो ए ratio बी दिया था दो ratio तीन, बी ratio सी दिया था चार ratio पाँच, सी ratio डी दिया था छः ratio सात, तो आपको निकालना था A ratio B ratio C ratio D. तो ए बी के जगह पर कितना दिया है दो तीन, तो मैं दो तीन यहाँ पे लिख लिया, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए बी सी के जगह पर कितना दिया है चार पाँच, तो फिर मैं नेक्स्ट लाइन में बी सी के जगह पे चार पाँच लिख लिया। अब देखिए सी के प्लेस पे जो है सी ratio डी कितना दिया है छः ratio सात, तो मैं यहाँ पे छः ratio सात लिख दिया। अब आपको कुछ करना नहीं है खास, देखिए क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे आप करेंगे, अब इसके बगल में ये जो भी डिजिट है वो लिख देना है, ठीक है, तीन। अच्छा, इसके बगल में देखिए क्या दो प्लेस खाली है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे दो प्लेस खाली है तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, देखें तो यहाँ पे हम लोग तीन है ये तो तीन लिख दीजिए, फिर यहाँ पे तीन लिख दीजिए। अच्छा, ये चार है, इसके बगल में ये प्लेस खाली है तो आपको चार लिख देना है। ये पाँच है, इसके बगल में प्लेस एक खाली है तो पाँच लिख देंगे। अब ये छः है तो इसके बगल में खाली है तो छः लिख देंगे, और छः के बगल में खाली है तो छः लिख देंगे। बस ये यदि आप लिख दिए तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया, अब कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है, ठीक है। आपका क्वेश्चन क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है। अच्छा, मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ, ध्यान से देखेंगे। ये हमको गिवन था दो ratio तीन, ये चार ratio पाँच गिवन था और छः ratio सात ये गिवन था। मैं क्या बोला, अब देखिए यहाँ पे दो प्लेस खाली है, एक ये खाली था और एक ये खाली था, तो ये जो भी लेफ्ट साइड में इसको जस्ट जो है एडजेसेंट में है इसी को एज it is यहाँ पे लिख देना है। और चूंकि एक और प्लेस यहाँ पे खाली है तो अब इसको यहाँ पे लिख देंगे। अच्छा, वैसे ही आते हैं हम लोग बी ratio हमको सी में हमको पता क्या क्या था, हम लोग को पता था चार और पाँच। अब देखिए इसके बगल में एक प्लेस खाली था तो हम लोग लिख दिए चार। अच्छा, ये पाँच के बगल में एक प्लेस खाली था तो पाँच लिख दिए, कोई दिक्कत नहीं। अब ऐसे ही आइए सी ratio डी में हमको क्या पता था, ये सिक्स ratio सेवन पता था, इसके बगल वाला क्या था, खाली प्लेस था तो यहाँ पे सिक्स लिख दिए। अब इसके बगल वाला भी खाली है, सिक्स लिख दिए, क्लियर है। अब कुछ नहीं करना है, अब तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है। तो देखिए दो इंटू चार इंटू छः ये पहला आ गया, इसको मल्टीप्लाई कीजिए तीन इंटू चार इंटू छः दूसरा, और ये क्या हो जाएगा आपको तीन इंटू पाँच इंटू छः, और इस तीनों को एक साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये क्या हो जाएगा तीन इंटू पाँच इंटू सात। अब इसका एक और तरीका होता है बनाने का, वो काफ़ी कम्प्लेक्स है, काफ़ी जो है कम्प्लेक्स तरीका है। अगर उससे आप बनाएंगे तो आप प्रॉब्लम में पड़ जाएंगे। आप जो है बस ऐसे कर लेंगे, ये आपका सॉल्व हो गया। अब आपका क्वेश्चन क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक है। तो देखिए छः चौके चौबीस, चौबीस दूनी कितना हो गया अड़तालीस, ये हो गया आपको छः चौके चौबीस, चौबीस तिया कितना हो गया बहत्तर, ये छः पचे तीस, तीस तिया कितना हो गया नब्बे, ये कितना हो गया सात पचे पैंतीस, पैंतीस तिया कितना हो जाएगा एक सौ पाँच, ठीक है। निकल गया आपका ratio. अब इसको आप चाहते हैं तो कटा सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे तीन से अगर कटता है ये तो ये तीन से सोलह हो जाएगा, ये तीन से तीन दूनी छः, तीन चौका बारह हो जाएगा, ये तीन त्रिका नौ और ये तीन त्रिका नौ, और ये क्या हो गया आपको एक पाँच तीन पचे पंद्रह, ठीक है। अच्छा, आप चाहते तो यहाँ भी कटा लेते, ये वाला जो पार्ट था यहाँ भी कटा सकते थे, लेकिन मैं यहाँ पे सिंपली इसको अभी कैलकुलेट कर रहा हूँ। और देखिए और ये कटेगा क्या, नहीं कटेगा, ठीक है। तब आपका आंसर क्या बन गया, A ratio B ratio C ratio D equal to हो गया ये आपका। तो सिंपल सा जिस फॉर्मेट में हमने लिखा उसको फॉर्मेट में आपको लिख लेना है, उसके एडजेसेंट में खाली प्लेस है तो जो भी उसके बगल में उसी को लिख देना है, आपका आंसर हो जाएगा। चलिए कोई क्वेश्चन होगा तो हम लोग कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं इस चैप्टर का दूसरा पार्ट, Proportion. Proportion क्या होता है, तो देखिए यदि चार राशियाँ इस प्रकार है कि पहली राशि का दूसरी राशि से जो अनुपात है वही अनुपात तीसरी का चौथी से है, तो ये चारों राशियाँ समानुपात में कहलाती है, ठीक है, Proportion में कहलाती है। यानी कहने का मतलब ये हुआ, जैसे देखिए यहाँ पे दो ratio हम लोग तीन लिखे हैं, ठीक है, और फिर हम लोग लिखे हैं छः ratio नौ, ठीक है। तो यहाँ पे एक हम लोग सिंबल लगाते हैं, ये है सिंबल आपको समानुपात का, ये है Proportion का सिंबल। इसका मतलब ये हुआ इसका इसके साथ जो संबंध है ऐसा ही संबंध आगे भी होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये Proportion का सिंबल होता है, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना है, जैसे देखिए यहाँ पे है ए बी सी डी है, ठीक है, तो ये जो अंदर वाला पद है और एक बाहर वाला पद है, ठीक है, बाह्य पद इसको बोलेंगे जो बाहर है, और जो मध्य में है इसको मध्य पद बोल देंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप अगर ए ratio बी को तो आपको पता है कैसे लिखते हैं हम लोग, ए अपन बी लिखते हैं। अच्छा, इसके बाद ये सी ratio डी को कैसे लिखते हैं, सी अपन डी लिखते हैं, कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है, इक्वल टू कर दिए तो यहाँ से देखिए ए डी इंटू क्या निकल गया, A D equal to B C निकल गया, ठीक है। तो अभी आपको परेशान नहीं होना है, ये सब फार्मूला वगैरह में पढ़ने की जरूरत नहीं है। अभी हम लोग क्वेश्चन करेंगे तो आप इजीली सारे क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। तो बेसिक बेसिक चीज़ें आप समझ गए कि होता क्या है, ठीक है, ratio क्या होता है, Proportion क्या होता है, दोनों हम लोग टर्म देख लिए, ठीक है। चलिए अब देखिए जैसे यहाँ पे दिया है क्वेश्चन कि दो संख्या दिया है नौ और सोलह, पूछ रहा है आपको कि मध्य समानुपाती एक्स है, तो बताइए एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू जो है डायरेक्टली लिख देंगे आपको नाइन इंटू सिक्सटीन, तो ये देखिए कितना आ जाएगा, तीन और इंटू चार बारह आ जाएगा, ठीक है। तो ये सब जो है बात छोटी छोटी क्वेश्चन है, इसको ध्यान में रखेंगे। अब एक आध बात और है, इसको देख ले एक नज़र में, बाकी जो है चैप्टर को एक कम्प्लेक्स करने का तरीका है, बाकी हमको जो उतना सीखना था हम लोग सीख लिए, अब उसके बेस पे हम लोग क्वेश्चन इजीली कर सकते हैं सारा। देखिए अब ए ratio बी है और ये equal to C ratio D है, तो दिया है तो बी अपन ए जो है ये डी अपन सी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। इधर आप उल्टा किए, इधर भी उल्टा हो गया, ठीक है। <clears throat> तो ये बात ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है आपको अल्टरनाडो की बात की जा रही है। देखिए A upon B equal to C upon D है, तो ए अपन सी जो हो जाएगा बी अपन डी के इक्वल हो जाएगा। एगो अनुपात जो है कंपोनेंडो की बात की जा रही है, ए अपन बी जो है सी अपन डी के इक्वल है, तो ए में आप यहाँ पे A plus B plus B करेंगे तो यहाँ पे सी प्लस डी, देखिए यहाँ पे क्या किए हैं आप, देखिए ए अपन बी था तो यहाँ पे आप बी ऐड किए हैं, तो इधर भी क्या करेंगे सी अपन डी है तो नीचे का डी ऐड कर देंगे। तो सिंपल सा ये बात है, ठीक है। चलिए अब हम लोग सीधे क्वेश्चन पे आते हैं कि क्वेश्चन क्या क्या आपसे पूछे गए हैं और क्वेश्चन से आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं।
अब बेसिक सा छोटा छोटा ये जो है चैप्टर, बहुत बड़ा कोई चैप्टर है नहीं, ठीक है, लेकिन इसका यूज़ जो है आने वाले चैप्टर में आपको देखने को मिलेगा और काफ़ी अच्छे से यूज होगा ये चैप्टर। खैर इससे भी डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं। जैसे आप देखें यहाँ पे देखिए कि ये क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है, ये क्वेश्चन है देखिए BPSC प्री का क्वेश्चन है 63 का, ठीक है। तो हम जो भी यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं बिल्कुल जेन्युइन क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो आपके एग्जाम में आए हुए हैं। अब देखिए क्वेश्चन को पढ़िए, दे रहा है कि एक व्यापार में जो है ये छिहत्तर हज़ार का निवेश करता है, कुछ माह पश्चात जो है ये जो भी है यहाँ पे पाँच लाख सात हज़ार के साथ जुड़ता है, पाँच लाख सत्तर हज़ार के साथ जुड़ता है, तो वर्ष के अंत में कुल लाभ को दो ratio एक अनुपात में उसे बांटा जाता है, तो बी कितने माह के उपरांत जुड़ा होगा। सिंपल सी कहानी है, देखिए क्या ए है एक व्यक्ति कोई, ठीक है, और एक दूसरा व्यक्ति है बी। ए इन्वेस्ट करता है, कोई बिजनेस करते हैं लोग, तो ये जो है इन्वेस्ट करता है कितना, छिहत्तर हज़ार रुपया, ठीक है। अच्छा ये ratio जो है अनुपात में अब लाभ जो है दो ratio एक दिया होगा, तो यहाँ पे हो सकता है टाइपिंग मिस्टेक हो गया होगा, ये जो है ना ये संतावन हज़ार रुपया होगा, ठीक है, फिफ्टी सेवन होगा, ठीक है। ऐसे हम लोग फिफ्टी सेवन करके देख लेते हैं, क्योंकि मैं ratio देख के अनुपात लगा पाया कि इनका लाभ जो है बढ़ रहा है दो ratio एक में, और कोई व्यक्ति मान लीजिए पाँच लाख सत्तर हज़ार खर्च करता है, कोई छिहत्तर हज़ार, तो लाभ तो दो ratio एक में बढ़ नहीं सकता है, ठीक है। तो इसलिए मेरे को लगता है कि ये टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। तो इसको जो है एक जीरो को हम लोग गायब कर देते हैं और यहाँ पे फिफ्टी सेवन थाउजेंड ही रख लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन में आपको दिया है कि मान लीजिए कोई ये बिजनेस कर रहे हैं, तो ए निवेश करता है कितना, छिहत्तर हज़ार रुपया, बी निवेश करता है कुछ महीने बाद, यानी ये बिजनेस स्टार्ट कर दिया है, ठीक है, उसके कुछ महीने बाद बी की एंट्री होती है और बी जो है संतावन हज़ार रुपया इसमें इन्वेस्ट करता है। अब वर्ष जब एंड होता है, ठीक है, तो दोनों लोग लाभ बांट लेते हैं दो ratio एक में, ठीक है। लेकिन ए, ए इसका मतलब कि ए जो है लाभ का दो हिस्सा लेता है और बी एक हिस्सा लेता है। तो पूछ रहा है कि बी जो है कितने माह बाद इसमें जुड़ा, बी जो है कितने माह बाद इस बिजनेस में जुड़ा होगा, यही आपको सिंपल बताना है। क्वेश्चन समझ गए होंगे, मैं फिर से बता देता हूँ। एक व्यापार में जो है ए नाम का कोई व्यक्ति है, वो छिहत्तर हज़ार रुपये इन्वेस्ट करता है, ठीक है, और कुछ माह बाद जो है एक एंट्री होती है दूसरे व्यक्ति की जिसका नाम है बी, ये जो है संतावन हज़ार रुपया इसमें इन्वेस्ट करके एंट्री करता है। वर्ष के आखिरी में, ठीक है, क्या होता है, ये लोग लाभ बांट लेते हैं दो ratio एक में। तो पूछ रहा है ये जो बी है कितने महीने बाद एंट्री लिया होगा। अब एक बात तो क्लियर हो गया कि ये जो है बिजनेस शुरू कर रहा है, तो ये मान लीजिए जनवरी महीना में एंट्री ले लिया होगा और दिसंबर महीने तक चलेगा, तो एक साल हो जाएगा पूरा। अब बी जो है हमको पता नहीं है कब एंट्री लिया, हो सकता है फरवरी में एंट्री लिया हो, हो सकता है सितंबर में एंट्री लिया हो, हो सकता है आपको अप्रैल में एंट्री लिया हो, अब हमको ये पता नहीं है। तो यही आपको बताना है कि एंट्री आखिर कितने महीने क्या लिखा है, एंट्री जो है आपको कितने माह के उपरांत लिया है। तो सिंपल सा इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। आइए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन सारे लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो देखिए ये जो दिया था आपका ए का कितना इन्वेस्ट टोटल अमाउंट है, तो हम लोग देखे थे ए कितना है छिहत्तर सौ, ठीक है, सॉरी छिहत्तर हज़ार है। अच्छा बी का कितना अमाउंट है, बी का है सत्तावन हज़ार है। ये मैं एज्यूम किया हूँ, हो सकता है आंसर यदि नहीं आए तो हम इस डाटा को चेंज करेंगे। बाकी जो है मेरे जो है मैं जहाँ तक देख पा रहा हूँ इसको आपको आंसर यही बनेगा, ठीक है। टाइपिंग मिस्टेक है क्योंकि यहाँ पे दो ratio एक में जो है लाभ दिख रहा है। तो यदि कोई व्यक्ति आप, आप खुद एज्यूम कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति मान लीजिए आप बिजनेस करते हैं, आप हैं, आपका दोस्त है कोई, आपका दोस्त जो है मान लीजिए पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट किया है और आप पाँच लाख इन्वेस्ट करते हैं, तो लाभ तो जो है दो ratio एक में कभी बटेगा नहीं, ठीक है। लाभ का जो है डिस्ट्रीब्यूशन अलग हो जाएगा, इसलिए मैं अनुमान लगा के ये किया। चलिए तो ए का मैं बता दिया कि छिहत्तर हज़ार इन्वेस्टमेंट है, बी का कितना है सत्तावन हज़ार है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है क्वेश्चन में आपको, नेक्स्ट बोल रहा है कि ये जो है एक वर्ष के बाद की बात है, ठीक है। तो ए जो है तुरंत बारह महीने के लिए काम करेगा और बी का हमको पता नहीं है कितने महीने के लिए काम करेगा, लेकिन हमको पता है इस लोग का लाभ का अनुमान। अच्छा अब देखिए ए कितने दिन के लिए इन्वेस्ट करेगा ये सब अमाउंट, बारह महीने के लिए। अच्छा बी कितने महीने के लिए इन्वेस्ट करेगा पता नहीं, क्योंकि एंट्री कब लिया है यही हमको पता नहीं है, तो एक्स लिख लेते हैं यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ये यहाँ पे भी तीन जीरो दिख रहा है, यहाँ पे भी तीन जीरो, क्यों ना हम लोग इसको क्या करें, कैंसिल कर ले आसान करने के लिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपको छिहत्तर इंटू बारह और ये क्या हो जाएगा संतावन इंटू एक्स, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये लोग को जो बेनिफिट मिलता है ये किस ratio में मिलता है, दो ratio एक में, यानी दो जो है ए को मिलता है और एक को सॉरी बी को एक मिलता है। तो अब देखिए ए का क्या हो जाएगा, यहाँ से आप निकाल सकते हैं ए को कितना मिलेगा, तो देखिए ए को जो मिल जाएगा आपको ये कितना मिलेगा, देखिए दो है, दो हिस्सा मिल रहा है इसको, टोटल हिस्सा कितना है जी, दो और एक है तो टोटल हिस्सा तीन बनेगा। देखिए दो हिस्सा एक को मिल रहा है और एक हिस्सा बी को मिल रहा है, तो टोटल हिस्सा कितना बनेगा, दो एक तीन ही बनेगा, और तीन में दो कितना को मिला है, ए को मिल रहा है, तीन में दो हिस्सा ए को मिल रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, ए का हिस्सा हम लोग निकाल रहे हैं, तो टू बाई थ्री इंटू क्या करेंगे यहाँ पे आपको पता है छिहत्तर इंटू बारह, छिहत्तर इंटू बारह। अब इसको आप यहाँ पे कर लें, तीन चौके हो गया बारह, ये चार दूनी आठ हो गया, आठ छः अड़तालीस, आठ हो गया, चार आठ सत्ते छप्पन चार साठ, यानी कितना हो गया छः सौ आठ रुपया हो गया। कितना हो गया छः सौ आठ रुपया। छः सौ आठ रुपया किसको मिल रहा है, ए को, ठीक है। अब देखिए ए को कितना मिल रहा है छः सौ आठ रुपये, कोई दिक्कत नहीं है। तो यदि ए को दो हिस्सा मिल रहा है तो इनको छः सौ आठ रुपया मिल रहा है, दो हिस्सा ए के पास है तो इनको कितना मिल रहा है लाभ, छः सौ आठ रुपया। तो एक हिस्सा किसके पास है, बी के पास है, तो इसको लाभ कितना मिलेगा, आप यहाँ पे एक एक नियम से बता ही सकते हैं। तो इसका हाफ कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ चार रुपया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब चलिए हमको लाभ भी निकल गया दोनों का, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, कितने मंथ बाद जुड़ा है, तो आप निकाल सकते हैं। देखिए ये बी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो बी जो है संतावन इंटू एक्स, ठीक है, और इंटू इसको लाभ कितना प्राप्त होगा, देखिए लाभ कितना प्राप्त होगा वन बाई थ्री, कोई दिक्कत नहीं है, टोटल हिस्सा तीन है, एक हिस्सा इसको मिल रहा है तो वन बाई थ्री, और ये लाभ आ कितने के बराबर रहा है, तीन सौ चार के, अभी हम लोग निकाल ही चुके हैं, तो ये तीन सौ चार कर दीजिए, यहाँ से एक आपको निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ से देखिए ये तीन से हो जाएगा आपको तीन एकम तीन और तीन नौ सत्ताईस, ठीक है। तो उन्नीस एक्स इक्वल टू तीन सौ चार हो गया, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए तीन सौ चार अपन उन्नीस, तो इसको आप कैंसिल कर लीजिए, ये डायरेक्ट हो जाएगा उन्नीस एकम उन्नीस और ये हो गया ग्यारह एक सौ चार, तो एक हो गया छः, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कितना आ गया एक्स का वैल्यू, देखें एक्स का वैल्यू कितना आ गया आपको, यहाँ से देखें उन्नीस तीन सौ चार, तो कितना हो जाएगा उन्नीस एकम उन्नीस, तो हो गया दस में से नौ गया एक, और ये दो में से एक गया एक, और ये चौदह, और ये उन्नीस छक एक सौ चौदह होता है शायद, बिल्कुल नहीं छक नौ छक चौवन, और ये पाँच छः कम छः पाँच ग्यारह, हाँ ठीक है, सोलह बार में बिल्कुल एग्जैक्ट जा रहा है, सही हम लोग इसको किए थे। तो एक्स इजकल टू क्या आ गया यहाँ से, सोलह आ गया, एक्स इजकल टू आपका सोलह हो गया, ठीक है, क्लियर है। तो एक्स का वैल्यू आ गया सोलह, ठीक है। अब आपसे पूछा था कितने माह बाद जो है बी एंट्री लिया था, तो देखिए बी कितने माह बाद एंट्री लेगा, तो आपका क्या हो जाएगा आंसर यहाँ से, देखिए सोलह माइनस बारह यानी चार माह बाद एंट्री लिया है, क्लियर है, ठीक है। तो बी जो है चार माह बाद एंट्री लिया है, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा फोर। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्या था, कंसेप्चुअल था, ठीक है, इसमें आपको ratio का और भी कंसेप्ट मांगा हुआ था, तो आपका आंसर यहाँ पे क्या हो गया, चार हो गया, ठीक है। अब चलिए इसमें छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं, आप देखिए देखिए दो नंबर क्वेश्चन क्या है, दिया है कि दो व्यक्तियों की आयु का अनुपात कितना है, चार अनुपात सात है, उनमें से एक की आयु दूसरे की आयु की अपेक्षा तीस वर्ष अधिक है, तो बताइए उनके आयु का योगफल क्या होगा, ठीक है। अब सबसे पहले देखिए इस क्वेश्चन में आपको दिया क्या है, दो वर्ष का आयु का अनुपात कितना दिया है दो लोगों का, ठीक है। ये इजी इजी क्वेश्चन है, इसको आप बिल्कुल आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। दो लोगों का आयु का अनुपात कितना दिया है, चार ratio सात, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, ये तो ratio है, एग्जैक्ट जो है हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, तो यहाँ पे इसको चार एक्स एज्यूम कर लीजिए और इसको सात एक्स, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बता रहा है कि उनमें से एक की आयु दूसरे की अपेक्षा तीस वर्ष अधिक है। अब देखिए तीस वर्ष अधिक की बात कर रहा है, अब अधिक इसमें आपको दिख कौन रहा है, देखिए तो सात एक्स दिख रहा है, इसका मतलब सात एक्स माइनस चार एक्स कितना दिया है आपको, तीस वर्ष, ठीक है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकल जाएगा आपका, देखिए तीन एक्स इजकल टू तीस, तो एक्स का वैल्यू क्या निकल गया, दस, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक्स का वैल्यू आपको निकल ही गया, आपको निकालना क्या था, उनके आयु का योग निकालना था। तो देखिए पहले का आयु क्या था यहाँ पे, देखिए पहले का आयु है चार एक्स और दूसरे का आयु है सात एक्स, एक्स का वैल्यू निकल ही गया, तो चार में दस से मल्टीप्लाई करेंगे चालीस आ गया और दूसरे का आ गया सत्तर। अब दोनों का योग निकालना है तो दोनों को ऐड कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया एक सौ दस, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक सौ दस, ऑप्शन डी, कोई दिक्कत नहीं है। ये बिहार सीजीएल का क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, सिंपल सा दिया था, दो व्यक्ति थे, उनका आयु का ratio चार ratio सात दिया था, उनमें एक का आयु दूसरे का अपेक्षा तीस वर्ष अधिक था। अब देखिए ratio जो होता है एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होता है, आपको पता ही है। तो हम लोग क्या किए, हम लोग यहाँ पे क्या किए कि चार ratio इनका सात दिया था, तो हम लोग एज्यूम कर लिए कि इनका एज जो है चार एक्स इंटू सात एक्स है, हम लोग एक्स एज्यूम कर लिए, ठीक है। अब पता है कि ये बड़ा वाला छोटा वाला का अंतर कितना है, तीस है, तो हम लोग कर लिए, यहाँ से एक्स का वैल्यू निकल गया और फिर हम लोग एग्जैक्ट वैल्यू निकाल लिए और दोनों को ऐड कर दिए तो अपना आंसर निकल गया। चलिए आगे <clears throat> बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। <clears throat> सचिन राहुल की तुलना में सात वर्ष छोटा है। यहाँ पे दो लोग का बात किया जा रहा है, एक सचिन है और एक राहुल है। यदि उनकी उम्र का क्रमशः अनुपात इतना है तो सचिन की उम्र बताइए। तो वैसे ही क्वेश्चन है, सॉल्व कर सकते हैं आप, ठीक है। चलिए इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सचिन, एक तरफ सचिन है और एक तरफ कौन है, राहुल है, ठीक है। अब क्या दिया है कि सचिन जो है राहुल की तुलना में सात वर्ष छोटा है, क्लियर है, ये दिया है। अच्छा दोनों का ratio क्या दिया है, सात ratio नौ, तो दोनों का ratio लिखते हैं, सचिन का सात है और राहुल का नौ है, क्लियर है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। अब हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि जो सचिन है इसका एज जो है वो सात एक्स रहा होगा, ठीक है, तो सात एक्स इसका एज्यूम कर लिए और राहुल का नौ एक्स, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आइए क्वेश्चन में, सचिन राहुल की तुलना में सात वर्ष छोटा है, इसी का यूज कीजिए, ठीक है। सचिन जो है राहुल की तुलना में कितना है, सात वर्ष छोटा है, तो किससे तुलना किया जा रहा है सचिन का, राहुल से, और इससे बता रहा है छोटा, यानी nine x minus seven x equal to कितना दे रहा है क्वेश्चन में, सात वर्ष। कोई दिक्कत, ये स्टेटमेंट अगर आपको लिखने आ गया तो आपको कोई क्वेश्चन बनाने में प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए मैं जो क्वेश्चन में दिया था एज it is वही सब लिखा दिया था क्वेश्चन में कि सचिन और राहुल की तुलना में सात वर्ष छोटा है, यदि उम्र का अनुपात देखिए तो सचिन और राहुल के उम्रों का अनुपात दिया था सात ratio नाइन, ठीक है। तो हम एज्यूम कर लिए कि उनका उम्र जो है सात एक्स और नौ एक्स होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद दिया है कि सचिन राहुल की तुलना में सात वर्ष छोटा है, तो राहुल का एज क्या है यहाँ पे नाइन एक्स, सचिन का कितना है सात एक्स, तो जब छोटा है तो नाइन एक्स में से सेवन एक्स माइनस करेंगे तो उतना ही आ जाएगा। अब बस यहाँ से वैल्यू निकालिए, आपका आंसर हो जाएगा। ये दो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा यहाँ पे, दो एक्स इक्वल टू सेवन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा देखिए, तो ये थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा। क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या है, सचिन की उम्र बताइए, तो सचिन का उम्र यहाँ पे देखिए सेवन एक्स है, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू निकल गया, मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या दिक्कत है। तो यहाँ पे सचिन का एज कितना हो जाएगा, सेवन इंटू एक्स के जगह पे थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा देखिए, ये दस हो गया, ये हम सात पचे पैंतीस, सात त्रिका इक्कीस, इक्कीस तीन कितना होता है चौबीस, और ये हो गया आपका डिवाइड टेन, तो ये आ गया कितना आपको चौबीस दशमलव पाँच, कितना आ गया चौबीस दशमलव पाँच। देखते हैं आंसर, हम्म, तो आपका आंसर आ गया यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी चौबीस दशमलव पाँच वर्ष। तो ऐसे ऐसे ही क्वेश्चन इस चैप्टर में बनते हैं, आप बिल्कुल इजीली सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला जो है राम और रहीम की ऊंचाई का अनुपात कितना दिया है सेवन ratio एट। यदि रहीम की ऊंचाई सिक्सटी सिक्स है तो राम की बताइए। अब कितना इजी क्वेश्चन है, ठीक है। जो जो क्वेश्चन में दिया है उसको पहले क्या करें, लिख दें और फिर अगले लाइन में आपका सोल्यूशन निकल जाएगा। आपको यहाँ पे एक राम है, ठीक है, दूसरा व्यक्ति कौन है, रहीम है, ठीक है, रहीम है ये। राम और रहीम का ratio कितना दिया है देखिए क्वेश्चन में सेवन ratio एट। अच्छा ये भी आपको बता दिया है इसमें यदि रहीम की ऊंचाई 66 इंच है, आपको दे दिया है कि रहीम की ऊंचाई कितनी है सिक्सटी सिक्स एक्स है। अब देखिए ये तो ratio है, एग्जैक्ट वैल्यू है नहीं, तो हम लोग मान लेते हैं कि राम का सेवन एक्स होगा और रहीम का एट एक्स होगा। लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन रहीम का कितना दे रहा है सिक्सटी सिक्स। अब देखिए रहीम का क्या दे रहा है सिक्सटी सिक्स, यानी ये जो हम लोग एज्यूम किए हैं किसके बराबर हो जाएगा सिक्सटी सिक्स के, यानी एट एक्स इजकल टू क्या हो गया सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो राम की ऊंचाई आपसे पूछ रहा है तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, एक्स का वैल्यू क्या हो गया सिक्सटी सिक्स बाई एट। राम की ऊंचाई क्या है यहाँ पे देखिए सेवन एक्स है, ठीक है। तो सेवन में एक्स का मल्टीप्लाई कर दीजिए, कुछ नहीं करना है, सेवन में एक्स का मल्टीप्लाई कर देते हैं हम लोग, seven into sixty six by eight, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको कैंसिल करें आप, ये दो चौके आठ हो गया, दो तीन छः, दो तीन छः, ये हो गया आपको सात त्रिका इक्कीस, दो सात त्रिका इक्कीस दो तेईस, और नीचे हो गया चार, ठीक है, ये पॉइंट में आएगा, ठीक है। देखें ये हो जाएगा आपको चार से चार पच्चीस बीस, और ये हो गया तीन और एक चार सत्ते अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस, तीन जीरो आ गया, फिर चार सत्ते अट्ठाईस और ये पाँच, ठीक है। तो देखिए कितना आ गया, संतावन दशमलव सात पाँच, ठीक है। तब कैलकुलेशन है, मैं बोला हूँ कि यदि इस कैलकुलेशन में आप लोगों को प्रॉब्लम हो रहा होगा तो मैं कैलकुलेशन के लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, आप सभी कमेंट जो है कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिख देंगे। तो बिल्कुल ऐसे ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं इसमें, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेंगे, इजी इजी से क्वेश्चन आता है, ठीक है। बाकी खास इसमें कुछ है नहीं। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, इजी सा क्वेश्चन है। चौबीस व बत्तीस में से आठ घटाया जाए तो संगत अनुपात क्या होगा। छोटा सा क्वेश्चन है आपको। देखिए चौबीस दिया है पहले, अच्छा दूसरा क्या दिया है बत्तीस, इस दोनों में से बोल रहा है आठ घटाने पे क्या अनुपात होगा, दोनों में से आठ घटा दे, चौबीस में से आठ घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, चौदह में से आठ गया छः, सोलह आ जाएगा। अच्छा बत्तीस में से आठ घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, बारह में से आठ गया चार, तो कितना आ गया चौबीस। अब दोनों का अनुपात निकालना है तो क्या दिक्कत है, सोलह और डिवाइड कर दीजिए, अनुपात निकालने के लिए डिवाइड कर देते हैं, ये कितना हो गया आठ दूना आठ दूना सोलह, आठ तरीका चौबीस, यानी कितना आ गया दो ratio तीन। आपका आंसर क्या हो गया दो ratio तीन, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल एकदम लिलिपुटियंस क्वेश्चन था, ठीक है। आगे देखिए, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है तीन मिश्रण जिनमें दूध तथा पानी है, ठीक है, इनमें एक ratio दो ratio तीन का अनुपात में मिलाया जाता है, तो अंतिम मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक है, इसको समझ लेते हैं, ठीक है। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए दिया है तीन मिश्रण है जिनमें दूध और पानी का अनुपात कितना है, एक में है पाँच अनुपात एक, एक में है दो अनुपात एक और एक में है तीन अनुपात एक। अब इनको मिलाया जाता है एक अनुपात दो अनुपात तीन में, तो बताइए कि अंतिम मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा। क्वेश्चन पहले समझ लीजिए, काफ़ी लोग क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा होगा। देखिए मान लीजिए तीन व्यक्ति हैं, पहला व्यक्ति जो है वो उसके पास एक टैंकर है, ठीक है, दूध का एक टैंकर है। दूसरा व्यक्ति है उसके पास भी दूध का एक टैंक है, और तीसरा व्यक्ति है उसके पास भी दूध का एक टैंक है। चलिए तो पहला जो व्यक्ति है वो क्या किया है, दूध और पानी का जो बात किया जा रहा है, यानी मिल्क और वाटर की बात की जा रही है, तो दूध और पानी फाइव ratio एक में मिला है पहला व्यक्ति, ठीक है। दूसरा व्यक्ति क्या किया है, दो ratio एक में मिलाया है। तीसरा व्यक्ति तीन ratio एक में। अब देखिए इतना तो आपको क्लियर ही होगा कि ये क्या है मिल्क और ये क्या है वाटर, ये है मिल्क और ये है वाटर, ये है आपको मिल्क, ये वाटर। तो पहला व्यक्ति देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, पहला व्यक्ति जो दूध वाला है वो क्या कर रहा है, पाँच ratio दूध रख रहा है और एक ratio पानी मिला के ले जा रहा है। दूसरा क्या कर रहा है, दो ratio दूध और एक ratio पानी। तीसरा क्या कर रहा है, तीन ratio दूध रख रहा है और एक जो है पानी। तो यहाँ पर आप देख ही पा रहे होंगे कि जो सबसे अधिक बेईमान कौन है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि जो दूसरा वाला व्यक्ति है ये दो हिस्सा दूध का और एक हिस्सा पानी डाल दे रहा है, ठीक है। पहला वाला इनके रिस्पेक्ट में सबसे ज़्यादा ईमानदार है। खैर बेईमानी ईमानदारी की बात नहीं करते, इतना आपको समझ में आ गया होगा। तीन लोग हैं और ये क्या कर रहे हैं, इस ratio में रखे हुए हैं। अब क्या कर रहा है, कि इन तीनों लोग में क्या किया जा रहा है कि इसका जो फर्स्ट वाला है इसका एक ratio, इसका दो ratio और इसका तीन ratio मिला के और एक नया टैंकर में दूध भर दिया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि इनका क्या किया जा रहा है, एक हिस्सा डाल दिया जा रहा है इसमें, इनका कितना डाला जा रहा है, दो हिस्सा, और इनका जो है तीन हिस्सा। तो अब बताइए कि इस मिक्सचर में जो है मिल्क और वाटर का जो है ratio क्या होगा। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तीन लोग हैं, तीनों लोग पास एक एक टैंकर है, ठीक है। पहला जो है दूध और पानी का ratio फाइव ratio एक है, दूसरे का दो ratio एक है, तीसरा का तीन ratio. अब ये को क्वेश्चन में बोल रहा है कि पहले वाले से हम एक ratio ले ले रहे हैं, यानी एक हिस्सा दूध ले रहे हैं, दूसरे वाले से दो हिस्सा और तीसरे वाले से तीन हिस्सा ले ले रहे हैं। अभी दूध और वाटर का मिक्सचर है। तब बताइए जो नया मिक्सचर बन रहा है उसमें दूध और वाटर का मिक्सचर क्या होगा। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब चलिए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करना है देखिए, यदि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, तरीका आपको पहले से ही पता है, ठीक है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर छः था, ठीक है। अब हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि तीनों मिश्रण में क्या दिया था, एक ratio दो ratio तीन में मिलाया जाता है, एक ratio दो ratio तीन में। तो हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि एक्स, टू एक्स और थ्री एक्स जो है नया मिक्सचर में मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब पहले की बात कर लेते हैं, पहला वाला जो फर्स्ट वाला हम लोग टैंकर लिए थे, ठीक है, पहले वाले का क्या स्थिति हो जाएगा। तो देखिए एक्स इंटू पहले वाला का जो है हम लोग क्या कर लेते हैं, पहले दूध का मिक्सचर ले लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया था, पहले यहाँ पे लिख लेते हैं। चलिए देखिए दूध और पानी का मिक्सचर कितना दिया पहले वाले का फाइव ratio एक, दूसरे वाले का दो ratio एक, और तीसरे वाला क्या दिया है तीन ratio तीन ratio एक, ठीक है, तीन ratio एक, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो देखिए पहले वाला का जो दिया है आपको फाइव ratio एक दिया है, अच्छा पहले वाला का जो है आपको फाइव ratio एक दिया है, दूसरे वाला का दो ratio एक और तीसरे का तीन ratio एक। अब आप सभी को तो पता ही है कि ये जो है आपको है, ये जो है फाइव ratio ये क्या है, मिल्क का है और ये वाटर का है, ये मिल्क और ये वाटर, ये मिल्क और ये वाटर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो चलिए अच्छे से मैं यहाँ पे साफ साफ लिख देता हूँ, कुछ लोगों को क्लियर नहीं हो पा रहा होगा। <clears throat> ये मिल्क है, ये वाटर है, पहले वाला का है पाँच ratio एक, दूसरे वाले में भी मिल्क और वाटर है, दूसरे वाले में कितना दिया था आपको, दूसरे वाले में किधर चला गया, हाँ दो ratio एक और तीन ratio एक, ठीक है, दूसरे वाले में है दो ratio एक और तीसरे वाले में जो है वो है तीन ratio एक। ये क्वेश्चन में गिवन है, अभी मैं कुछ किया नहीं हूँ, ठीक है।
अब क्वेश्चन में एक और चीज़ आपको दिया था कि ये तीनों जो लोग हैं ये वन ratio दो ratio तीन में मिलाएंगे। तो पहला का मैं एक से जूम कर लिया, दूसरे को दो एक्स और तीसरा का तीन एक्स। अब पहला का आपको दूध का लिखना है, पहले हम सबसे पहले दूध का लिख लेते हैं हिस्सा, कोई दिक्कत नहीं है, लिख लेंगे हम लोग। तो दूध के लिए हम लोग मिल्क के लिए भी लिख रहे हैं, ठीक है, मिल्क के लिए लिख रहे हैं। मिल्क के लिए आप कैसे लिखेंगे, तो देखिए पहला का हिस्सा कितना है आपको सभी को पता ही है, एक हिस्सा मिलाना है पहला का, तो एक्स लिख लेते हैं इन टू। इसके बाद क्या लिखेंगे आप, पहला वाला जो है इसका कितना पार्ट जाएगा दूध का, तो देखिए टोटल कितना है यहाँ पे बताएं, टोटल हिस्सा पहला का कितना है छः है, तो टोटल नीचे लिख देंगे। कितना मिलाया जाएगा इसका, तो पाँच हो जाएगा, पाँच ऊपर लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस दूसरे वाले का मिला रहे हैं, दूसरा वाला का कितना हिस्सा है, दो एक्स मिलाना है तो दो एक्स पहले लिख देते हैं, इन टू टोटल कितना है दूसरे वाले का देखें तो टोटल कितना है इसका, दो एक तीन है, तीन ही हिस्सा है ना, तो तीन क्या करेंगे हम लोग नीचे लिख देंगे, तो तीन यहाँ पे हम लोग नीचे लिख देते हैं। कितना मिल्क वाला हम लोग मिला रहे हैं तो मिल्क वाला डाटा लिख दीजिए, मिल्क वाला ऊपर लिख दीजिए। प्लस तीसरे में आइए, तीसरे का कितना हिस्सा मिलाना है, तीन एक्स मिलाना है, तो पहले तीन एक्स लिख दें, इन टू ये टोटल कितना है दोनों मिला के तीन एक चार है, तो चार नीचे लिख दें। क्या मिला रहे हैं हम लोग, मिल्क मिला रहे हैं, तो मिल्क का ऊपर लिख देंगे डाटा, तीन लिख देंगे। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब इसको आप सॉल्व कर लें, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा पाँच एक्स, ये हो गया पाँच एक्स बटे छः प्लस ये कितना हो गया दो दो चार एक्स अपन तीन प्लस ये कितना हो गया तीन तिरी का नौ, नौ एक्स अपन चार। अब क्या करें, इसका आप LCM ले लें और इसको सॉल्व कर लें। अब जिनको LCM वगैरह में परेशानी होगा वो जाकर वीडियो नंबर दो देख लेंगे, ठीक है। इसलिए मैं बताया कि देखिए बेसिक कंसेप्ट जो है यूज होते ही हैं, ठीक है। तो अब देखिए छः तीन चार का LCM आप ले सकते हैं यहाँ पे, छः तीन चार का LCM क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। छः दूनी बारह तो दो पच्चीस दस, दस एक्स हो गया ऊपर, प्लस तीन चौके बारह, चार चौके सोलह एक्स हो गया, सोलह एक्स प्लस चार तीन बारह तो तीन नौ सत्ताईस, सत्ताईस एक्स हो गया। सारे को ऐड करें, सात छः तेरह, तीन दो एक तीन एक चार एक पाँच, ये कितना आ गया तिरपन एक्स बट्टा बारह। यानी हम लोग क्या निकाल लिए, मिल्क का मिक्सचर निकाल लिए। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें निकालना है वाटर का। तो सेम एज it is हम लोग वाटर का भी निकाल लेंगे, ठीक है। जैसे हम लोग मिल्क का निकालें वैसे ही हम लोग क्या करेंगे वाटर का। अब मिल्क का क्या आ गया आपका तिरपन एक छप्पन कितना आ गया बारह, ठीक है। तो अब वाटर का भी निकाल लें, चलिए वाटर का निकाल लेते हैं, कोई परेशानी नहीं होगी। पहले में से वाटर कितना मिलाया जाएगा, पहले वाले में से, तो देखिए पहले वाले में वाटर का हिस्सा क्या दिया है, देखिए वाटर का एक हिस्सा है, छः में एक हिस्सा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे वन बाई सिक्स दूसरे का बात करेंगे तो दो एक्स मिलाना है वाटर। अच्छा एग्जैक्ट वाटर मिलेगा कितना दूसरे वाले में से देखिए तो, तो दूसरे का क्या वाटर है देखिए यहाँ पे ध्यान दे, दूसरे के पास वाटर एक हिस्सा है, तीन हिस्सा में एक है तो एक बटे तीन हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, एक बटे तीन लिख देंगे। प्लस तीसरे का कितना हिस्सा लेना है वाटर, तीन एक्स लेना है। क्वेश्चन में है कितना वाटर देखिए तो, तो वाटर तीसरे वाले में कितना है देखिए यहाँ पे एक हिस्सा वाटर है कितने में, टोटल चार में। जब भी आपको हिस्सा लिखना होगा टोटल ऐड कर देंगे और जो भी वाटर पूछ रहा है तो वाटर ऊपर लिख देंगे और टोटल नीचे। तो देखिए वन अपन फोर हो जाएगा, तो इसको क्या लिख देंगे हम वो यहाँ पे वन अपन फोर, तो वन अपन फोर हो गया। बस हमारा वाटर का भी निकल गया और इसको ऐड करेंगे अब और दोनों को डिवाइड कर देंगे, ratio निकल जाएगा। तो देखिए कितना हो जाएगा, एक्स अपन छः प्लस दो एक्स अपन तीन प्लस तीन एक्स अपन चार। LCM फिर से ले लें, बारह ही आ जाएगा LCM, कोई दिक्कत नहीं है। छः दूनी बारह प्लस तीन चौके चार दूनी आठ हो जाएगा एक्स प्लस चार तीन बारह, तीन तिरिका नौ एक्स से कितना आ गया, नौ आठ सत्रह दो उन्नीस एक्स, उन्नीस एक्स अपन बारह। तो वाटर का भी निकल गया और हमको मिल्क का भी निकल गया, यानी दूध और पानी का मिश्रण निकल गया। अब ratio निकालना है तो क्या करते हैं हम लोग, डिवाइड कर देते हैं। तो सिंपल से क्या करें आप लोग, इसको डिवाइड कर दें। तो देखिए हमको निकालना है जो नया कंटेनर था उसमें मिल्क ratio वाटर निकालना है। तो मिल्क का कितना है जी, तिरपन एक्स अपन बारह, वाटर का कितना है देखें उन्नीस एक्स अपन बारह, ठीक है। तो नया ratio क्या हो जाएगा, ये लिख देंगे हम लोग तिरपन एक्स अपन बारह। देखिए क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपको फिफ्टी थ्री एक्स अपन बारह इंटू, इसको क्या करते हैं अपोजिट करके लिख देते हैं, तो ऊपर बारह अपन नीचे उन्नीस एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, बारह से बारह और उन्नीस यहाँ पे तिरपन है। देखें तो यहाँ पे क्या हो जाता है आपको उन्नीस से तिरपन तो कटेगा नहीं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तिरपन ratio उन्नीस, ठीक है। तो आपका आंसर क्या आ गया नया मिक्सचर का, मिल्क और वाटर का तिरपन ratio उन्नीस। समझ में आ गया होगा। देखिए बेसिक मैं क्वेश्चन में किया क्या, क्वेश्चन में दिया था कि नया जो आपको मिक्सचर बनाना है वो एक ratio दो ratio तीन का बनाना है। तो हम एज्यूम कर लिए कि मान लीजिए x litre, two x litre और थ्री एक्स लीटर जो है होगा। अब आपको पता था पहले मिक्सचर का कि पहले मिक्सचर में दूध कितना है, पाँच हिस्सा है, पानी कितना है, एक हिस्सा है। तो टोटल जो है हम लोग क्या करते हैं, जब भी आपको दूध का हिस्सा लिखना हो इसमें तो क्या करेंगे, पाँच डिवाइड छः लिख देंगे, क्योंकि टोटल हिस्सा छः है तो छः हम लोग नीचे लिख दिए। ऐसे ही करके हम लोग दूध का निकाल लिए, तीनों का ऐड कर दिए, पानी का निकाल लिए और दोनों को डिवाइड कर दिए। देखिए अब आंसर देखते हैं आया है कि नहीं, कितना आंसर आया है, तिरपन ratio नाइन। देखते हैं, तिरपन ratio उन्नीस आया था ना, देखिए कितना आया था आंसर हम लोग, हाँ तिरपन ratio उन्नीस देखते हैं। अच्छा यहाँ पे देखिए हमारा आंसर आया था तिरपन ratio उन्नीस। ऑप्शन ए में देखिए दो ratio एक, तीन ratio एक, चार ratio तीन, कोई भी नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, आपका डी आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो डी आंसर हो जाएगा। और BPSC में तो आपका इनमें से कोई नहीं ऑप्शन देता ही है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक बैग है, इसमें पच्चीस पैसे, दस पैसे और पाँच पैसे के सिक्के हैं। किस ratio में है, एक ratio दो ratio तीन में है। कह रहा है कि यदि इनमें कुल तीस रुपया है तो बताएं पाँच पैसे के कितने सिक्के हैं। ऐसे भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये बिहार सीजीएल दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन है, ठीक है। दे रहा है आपको, सबसे पहले देखिए कोई एक बैग है, ठीक है, एक बैग है हमारे पास, इसमें पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, कुछ कुछ जो है पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, ठीक है, कुछ जो है दस पैसे के सिक्के हैं, कुछ दस पैसे के हैं मान लीजिए, और कुछ जो है आपको पाँच पैसे के हैं। तो ये मान लीजिए हम लोग पाँच पैसे के जिम कर लेते हैं, ठीक है। ये जो है ये पाँच पैसे का सिक्का है, ठीक है, और ये जो है आपको मान लीजिए पच्चीस पैसे का सिक्का है, ठीक है। अभी कितने सिक्के हमको पता नहीं है, ठीक है। हमको क्या पता है इस क्वेश्चन में, तो देखें ये कितने का है, तो ये जो है पच्चीस पैसा का है, और ये जो है दस पैसा का है, और ये जो है पाँच पैसा का है। अब इसमें कितने सिक्के हैं टोटल बैग में हम लोग को नहीं पता है, लेकिन इतना हम लोग को ज़रूर पता है कि पच्चीस पैसे वाला जो है ना एक ratio में है, दस पैसे वाला दो ratio में है, और पाँच पैसे वाला तीन में है। यानी इतना तो पता है हमको कि ये जो पाँच पैसे वाला होगा ये दोनों से क्या होगा, सबसे अधिक है, ठीक है। क्वेश्चन में दिया है कि सारे सिक्कों को यदि ऐड करेंगे, आपको ऐसे ऐसे कितने सिक्के हैं नहीं पता है, तो आपको तीस रुपये आ जाएगा, ठीक है। तो आप बताएं कि जो पाँच पैसे वाला सिक्का है इसका संख्या क्या है, आपको इसका नंबर बताना है पाँच पैसे वाले का, ठीक है। सिंपल से ही एक बैग है आपके पास, एक बैग में क्या किए हैं, पच्चीस पैसे के कुछ सिक्के रखे हैं, कुछ दस पैसे के सिक्के रखे हैं, कुछ पाँच पैसे का। उनका ratio आपको पता है कि एक ratio दो ratio तीन में आप रखे हैं, ठीक है। यानी एक आप पच्चीस पैसे के रखे हैं तो दस पैसे के दो रखे हैं और पाँच पैसे के तीन रखे हैं। टोटल अगर आप पैसे को काउंट करते हैं तो आपका रुपया आता है तीस रुपया। तो आपसे पूछा जा रहा है कि पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगी, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आपको, हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। अब ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे कोई सा भी आप एग्जाम लिखते हो, चाहे वनडे कोई एग्जाम लिखते हो, RAILWAY वगैरह आप एग्जाम लिख रहे हैं, ठीक है, या कोई स्टेट पीसीएस वगैरह, सब जगह ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, बहुत मुश्किल नहीं है। अब देखिए इसमें दिया क्या क्या था, पच्चीस पैसे, ठीक है, वेरी गुड। और क्या दिया है, दस, ये पी मैं लिख देता हूँ पैसे के लिए, दस पैसे, और एक नेक्स्ट दिया है पाँच पैसे, ठीक है। अब मैं स्टेटमेंट यहाँ के लिख के नहीं बनाता हूँ कि माना कि ये सब वगैरह, तो आप लोग जिसको लिखना होगा वो लिख लेंगे। बाकी जो आपको पता है एग्जाम में फास्ट जो है कैलकुलेशन करना होता है ताकि आपका टाइम जो है वहाँ से मिनिमाइज हो सके, ठीक है। तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए पच्चीस पैसा है, चूँकि यहाँ पे क्या है कुल रुपया में दिया है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको रुपया में चेंज कर सकते हैं। हम क्या बताए थे आपको, क्वांटिटी हमेशा सेम में कर लीजिए, ठीक है। तो ये पच्चीस पैसा आपको पता होना चाहिए, सौ पैसे में कितना रुपया होता है, एक रुपया, ठीक है। तो एक पैसे में कितना हो जाएगा, एक बटा सौ, तो पच्चीस पैसे में कितना हो जाएगा, पच्चीस बटा सौ, तो यानी एक बटा चार रुपया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देते हैं, एक बटे चार रुपया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये तो आपको चेंज याद करने आता ही होगा, ठीक है। अब दस पैसे को कितना रुपया लिखेंगे आप, ठीक है। देखिए दस पैसे को क्या लिखेंगे, एक बटा दस, तो ये एक बटा दस रुपया हो गया, ओके। पाँच पैसे को कितना लिख देंगे इसे, तो एक बटा बीस आ जाएगा, ये एक बटा बीस रुपया, ठीक है। चेंज करने तो आपको आ ही गया होगा, सौ पैसे में एक रुपया, तो पाँच पैसे में कितना, पाँच बटे सौ, ठीक है। इतना में कोई दिक्कत नहीं हो गया। अब देखिए आपको सिक्कों का ratio दिया है कि पच्चीस पैसे वाला कितना ratio में है, एक है, दस पैसे वाला दो है और पाँच पैसे वाला तीन है, ये इतना तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि ये जो है आपका पच्चीस पैसे वाला जो सिक्का है वो एक्स है टोटल, ये दस पैसे वाला दो एक्स है और ये जो आपका पाँच पैसे वाला है ये तीन एक्स है, ठीक है। अब हम लोग सारा जो है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन स्टेटमेंट हम लोग लिख लिए, ठीक है। अब जो क्वेश्चन जो बोल रहा है वही हमको काम करना है। अब देखिए इस तीनों को ऐड करने पे क्या आ रहा है आपको, तीस रुपये आ रहा है, तो ऐड कर दे, क्या दिक्कत है। पहला जो है, पहला टोटल कितना है, एक सिक्का है और एक बटा चार रुपये का है, तो एक्स इंटू एक बटे चार, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस दूसरा देखिए कितना है, दो एक्स है और है कितना, एक बटे दस का, तो एक बटा दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए। प्लस तीसरा कितना है, तीन एक्स है, इंटू कितना से, एक बटा बीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। अब क्वेश्चन जो है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये दिया क्या है, ये कितने के इक्वल है, ये है तीस रुपये के इक्वल, ठीक है। बस यहाँ से एक्स का वैल्यू आपका निकल जाएगा, ठीक है। आप इसको सॉल्व कर लें, ठीक है। देखें ये कितना हो जाएगा, चार एक्स अपन, सॉरी चार एक्स नहीं होगा, एक्स अपन चार होगा, ये एक्स अपन चार प्लस ये कितना हो जाएगा, टू एक्स अपन दस, ये कितना हो जाएगा, तीन एक्स अपन बीस इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये तीस के इक्वल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से क्या करें, आप LCM ले लें और इसको सॉल्व कर लें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे जो है आप क्या कर सकते हैं, देखिए ये इसका LCM क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बीस हो गया। अच्छा ये कितना हो जाएगा, चार पच्चीस बीस यानी पाँच एक्स आ गया, प्लस ये कितना हो जाएगा आपका, देखिए दस दूना बीस यानी दो दूनी चार एक्स आ गया, प्लस बीस से हो गया तीन एक्स इक्वल टू तीस। क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो ये हो जाएगा पाँच चार नौ नौ तीन बारह, बारह एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा तीस इंटू बीस, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्स का वैल्यू कितना निकल जाएगा यहाँ से, तीस इंटू बीस अपन बारह, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ये हो जाएगा आपका छः दूनी बारह और ये हो गया छः पच्चीस तीस, ये हो गया दो से दो दहा के बीस और ये कितना आ गया पचास। एक्स का वैल्यू कितना आ गया यहाँ से पचास आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, एक्स का वैल्यू पचास निकल गया। अब आपको निकालना क्या है, क्वेश्चन में क्या निकालना था, देखें पाँच पैसे के सिक्के, पाँच पैसे वाला देखिए कौन है, पाँच पैसे वाला सिक्का हमारा यही है, कोई दिक्कत नहीं है। तीन एक्स है पाँच पैसे वाला सिक्का और एक्स का वैल्यू आपके क्वेश्चन में निकल ही गया तो आप निकाल ही देंगे, ठीक है। पाँच पैसे वाले सिक्के कितने हो जाएंगे, टोटल कितने हैं, तीन एक्स है, एक्स का वैल्यू निकल ही गया है कितना पचास पचास, तो आंसर कितना आ गया आपको ये एक सौ पचास। तो एक सौ पचास सिक्के क्या है, पाँच पैसे वाला है। आपसे पूछता कि आप बताइए कि दस पैसे वाला कितना है, तो आप दो एक्स कर देते हैं। आपसे पूछता पच्चीस पैसे वाला तो एक्स, वो तो पचास ही निकल जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा आपका एक सौ पचास। क्लियर हो गया होगा सभी को, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और इसमें अच्छा दिख रहा है, मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, फिर ये चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा, ठीक है। देखिए तो ऐसे ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग टाइप्स ऑफ क्वेश्चन भी कर लिए इस चैप्टर से, जितने तरीके क्वेश्चन बनते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक चिड़ियाघर है, ठीक है। चिड़ियाघर वालों ने जानवरों के सिरों को गिना, ठीक है, यानी उनके हेड को काउंट किया गया तथा पाया कि उनकी संख्या कितनी है, अस्सी है। जितने भी चिड़ियाघर में जानवर थे उनके सिर कितने हैं, अस्सी हैं। फिर बोला कि उसने उन जानवरों के पैरों को गिना और पाया कि पैर कितने हैं, दो सौ पचास हैं, ठीक है। अब आपको पता ही है अगर चिड़िया कोई होगी तो उसका दो पैर होगा, कोई जानवर होगा तो उसका चार पैर होगा, तो पैर तो बढ़ना ही है। तो टोटल जो अस्सी क्या है, सिर है और दो सौ पचास पैर है। अब नेक्स्ट दे रहा है उस चिड़ियाघर में कबूतर थे। अब आपको तो एक बात स्पष्ट हो गया होगा, कबूतर का दो पैर होगा। चलिए घोड़े थे तथा गधे थे, ठीक है। चिड़ियाघर में कबूतर, घोड़े, गधे। अब आपको पता होना चाहिए कि घोड़े का चार पैर होता है और गधे का भी चार पैर होता है और कबूतर का दो पैर होता है, ठीक है। इतना बेसिक इन्फॉर्मेशन तो पता ही है। अब नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या क्वेश्चन में दिया है कि गधों और घोड़ों का अनुपात कितना है, एक ratio दो दिया है। तो पूछ रहा है चिड़ियाघर में घोड़े कितने हैं। क्वेश्चन समझ गए होंगे, ठीक है। क्वेश्चन मोटा मोटा यही है आपको, देखें एक चिड़ियाघर है कोई, ठीक है, इसमें क्या है, तीन जानवर हैं, कितने हैं, दो जानवर है, इसमें कौन कौन है, घोड़े और गधे, ठीक है, एक जो है इसमें गधे हैं, ठीक है, एक जो है इसमें घोड़े हैं और तीसरा जो है वो कबूतर, ठीक है। अब दिया है आपको कि इन तीनों का जो संख्या है, हेड का संख्या कितना है, अस्सी है, ठीक है, तीनों का संख्या, हेड का संख्या है अस्सी, ठीक है। चलिए अब बता रहा है कि तीनों का अगर पैर को काउंट कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, दो सौ पचास। तो आपको बताना ये है, अच्छा ये भी बता दिया है कि गधों और घोड़ों का ratio, इस दोनों का ratio दिया है एक ratio दो। तो आपको बताना है कि चिड़ियाघर में जो है कितने घोड़े हैं, घोड़ों की संख्या बताना है। क्वेश्चन समझ गए होंगे। चलिए इसको अब हम लोग सॉल्व करते हैं। लेक्चर जिनको भी स्लो लग रहा होगा वो लोग लेक्चर को फास्ट करके देख सकते हैं, क्योंकि ये लेक्चर जो बनाने का पर्पस है कि जिनको मैथमेटिक्स में कुछ नहीं पता है, जीरो पता है, वो लोग भी इसको सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए आपको पता है कि इसमें दो पैर वाले जानवर हैं, ठीक है, कुछ दो पैर वाले हैं, ठीक है, तो जानवर नहीं एक्चुअली पक्षी है, तो दो पैर वाली पक्षी, पक्षी लिख देते हैं, ठीक है। और एक चार पैर वाले, चल चलिए हम जानवर ही काउंट कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसको जानवर लिख देते हैं, दो पैर वाले जानवर। और दूसरा कैटेगरी क्या है, चार पैर वाले, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए टोटल कितना संख्या दिया था, टोटल अस्सी थे, ठीक है, तो दो पैर वाले अगर होंगे तो टोटल कितना हो जाएगा, एक सौ साठ हो गया, ठीक है। अच्छा इसके बाद चार पैर वाले तो अस्सी इंटू कितना हो जाएगा, चार, तो ये आ जाएगा तीन सौ बीस, ठीक है। अब देखिए ये आ रहा है दो पैर वाले अगर केवल जानवर होते तो कितना टोटल होता, तो देखिए एक सौ साठ होता, चार पैर वाले होते तो तीन सौ बीस होता, बट ऐसा तो है नहीं। है कितना क्वेश्चन में दिया है, क्वेश्चन में कितने टोटल पैर हैं, तो देखिए क्वेश्चन में दिया था दो सौ पचास हैं, तो है कितने, दो सौ पचास, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन में क्या दिया है कि दो सौ पचास हैं, दो सौ पचास पैर हैं, और हम लोग एज्यूम कर रहे हैं कि मान लीजिए दो पैर वाला ही केवल जानवर रहते हैं तो कितना होता पैर, एक सौ साठ होता, और चारों वाले होते तो तीन सौ बीस रहता, लेकिन क्वेश्चन में दिया है कि दो सौ पचास ही हैं, तो हम लोग यहाँ पे दो सौ पचास लिख लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे कितना है, ये तीन सौ बीस है, यहाँ पे दो सौ पचास है, इसको माइनस करें कितना आ जाएगा ये जीरो, अब बारह में से पाँच गया सात, सत्तर हो गया ये, ठीक है, ये हो जाएगा सत्तर। और इसको इसमें से देखें तो ये हो जाएगा दो सौ पचास और एक सौ साठ तो कितना हो जाएगा चालीस पचास, यहाँ पे आ जाएगा नब्बे। हमने क्या किया देखिए यहाँ पे दो सौ पचास क्वेश्चन में दिया है। हम लोग एज्यूम किए कि अगर मान लीजिए दो पैर वाले ही केवल होते जानवर तो टोटल एक सौ साठ पैर होता उनका, और चार पैर वाले होते तो तीन सौ बीस होता, ठीक है। अब हम लोग क्या किए यहाँ पे देखिए, ये दो सौ पचास वाला एज्यूम किया, चूँकि तीन सौ बीस है यहाँ पे, ठीक है, एक्चुअली में दो सौ पचास ही है तो कितना अधिक है जी, सत्तर अधिक है, सत्तर कर लिए। यहाँ पे दो सौ पचास है, यहाँ पे एक सौ साठ दिया है तो कितना कम आ रहा है, तो नब्बे कम आ रहा है, तो हम लोग ये लिख लिए। इतना तक में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए इनका ratio कितना आ जाएगा, ratio अगर निकालेंगे तो ये सेवन आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा, ये सेवन आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। ये शून्य से शून्य जो है कैंसिल हो गया, तो ratio आप जब सत्तर बटा नब्बे लिखेंगे तो सात ratio नौ ही आ जाएगा, ठीक है। अब लिखे चार पैर वाले कुल जानवरों की संख्या कितनी हो जाएगी, बताएं, चार पैर वाली पैरों वाले जानवरों की संख्या कितनी हो जाएगी, टोटल अस्सी है जानवर, कोई दिक्कत नहीं है, अस्सी है ना टोटल। अच्छा चार पैर वाले कितने हो जाएंगे, तो देखिए चार पैर वाले के नीचे क्या है, नौ, नाइन आया है, नाइन आया है ना, ये चार पैर वाले हैं, इसके नीचे कितना है नाइन, तो नाइन लिख देंगे, डिवाइड कितना हो जाएगा नौ सात, टोटल जोड़ेंगे सोलह। देखिए जब भी ऐसा निकालना हो क्वेश्चन तो जो भी ratio हो उसको सबसे पहले ऐड करते हैं, तो टोटल आपको कितने हैं, सोलह ही तो है टोटल, ठीक है। लेकिन हमको क्या है, चार पैर वाले लिखना है, तो चार पैर वाले में कितने हैं, नौ है, तो नौ बटे सोलह, और अस्सी तो थे ही, तो अस्सी का नौ बटा सोलह, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कितने हो जाएंगे जी, यहाँ से देख लीजिए सोलह पचे अस्सी या नौ पचे पैंतालीस, तो ये आ गए पैंतालीस, ठीक है। अब देखिए चार पैर वाले जानवर कितने आ गए, पैंतालीस, यहाँ से हम लोग निकाल लिए। अब क्वेश्चन में दिया क्या है आपको, चार पैर वाले जानवर तो इसमें दो ही हैं, एक कौन है, एक गधा और एक घोड़ा, दोनों का ratio दिया है एक ratio दो। अब इस इन्फॉर्मेशन का हम यूज करेंगे, ठीक है। तो देखिए चिड़ियाघर में जो है कौन है, गधा और घोड़ा, यही दो लोग तो चार पैर वाले हैं, और इनका ratio क्या दिया है, एक ratio दो, ठीक है। तो यहाँ से किसका निकालना है आपको, संख्या किसका निकालना है, देखिए चिड़ियाघर में घोड़ों की संख्या, ठीक है। तो घोड़ों की संख्या आप निकाल नहीं सकते हैं यहाँ पे, देखिए अब तो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। घोड़ों की संख्या यहाँ पे कितना है, ratio में दो है, ठीक है। तो देखिए ये टोटल कितना हो जाएगा, एक्स और टू एक्स, ठीक है, और दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन फोर्टी फाइव, क्योंकि क्वेश्चन में तो हमको निकल गया चार पैर वाले कितने हैं, फोर्टी फाइव है, लेकिन चार पैर वाले को ratio क्या दिया है, गधे और घोड़ा का एक ratio दो, तो हम लोग एज्यूम कर लिए कि घोड़े जो है एक्स होंगे और गधे दो एक्स होंगे, तो तीन एक्स इक्वल टू कितना आ गया आपको पैंतालीस, तो यहाँ से एक्स इक्वल टू कितना आ गया पंद्रह। तब आपको घोड़ों की संख्या निकालना है, घोड़ों है कितने, दो एक्स है, तो पंद्रह इंटू दो आपका आंसर निकल गया तीस।
गधा का संख्या पूछता तो पंद्रह आ जाता, ठीक है। अब मान लीजिए इसी क्वेश्चन में पूछता, आप बताइए कि चिड़ियों की संख्या, तो अस्सी माइनस पैंतालीस आप कर देते तो आपका चिड़िया का संख्या निकल जाता। समझ में आ गया होगा। चलिए एक बार रिपीट कर देता हूँ इसको, अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप प्रैक्टिस करेंगे। मैं ऑलरेडी पहले ही बोल चुका हूँ आपको, जब भी आप मैथमेटिक्स जो है देख रहे हैं इसका लेक्चर, तो आप अपने साथ जो है एक कॉपी जो है और एक पेन जरूर लेकर बैठें, और क्वेश्चन जैसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ आप सॉल्व करें, और एक दो बार सॉल्व करेंगे आपको ये याद हो जाएगा। दिया था एक कोई चिड़ियाघर है, उसमें कुल जो है कितने अस्सी जानवर हैं। अस्सी जानवरों में दिया था कि उसमें तीन तरह के जानवर हैं, एक कौन है कबूतर, एक घोड़ा और एक गधा। अब बताया था कि उसमें आपको अस्सी जानवर के टोटल पैर कितने हैं, दो सौ पचास हैं। फिर नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या दिया था कि जो घोड़ा और गधा है, यानी गधा और घोड़ा का ratio कितना दिया था, एक ratio दो दिया था। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा था आप बताइए गधे जो सॉरी घोड़े कितने हैं। तो हम लोग क्या किए, सबसे पहले दो पैर वाले, अगर हम लोग एज्यूम करते हैं, अब अपने को तो पता नहीं है कि दो पैर वाले कितने हैं, लेकिन अपने को टोटल पता था, ठीक है, टोटल अस्सी जानवर हैं। तो अगर वो दो पैर वाले मान लीजिए होते सारे जानवर, तो कितना पैर होता उनका, एक सौ साठ होता। दूसरा केस, अगर मान लीजिए वो सारे जो है चार पैर वाले होते तो उनके पास कितना पैर होता, तीन सौ बीस होता। क्लियर है। अब देखिए तीन सौ बीस तो है नहीं, दिया है क्वेश्चन में कि दो सौ पचास ही पैर है, तो यहाँ पे देखिए कितना अधिक है, सत्तर अधिक है। ये अगर दो पैर वाला एज्यूम किए तो कितना कम है, तो नब्बे है, ठीक है। अब यहाँ पे हमको पता हो गया, ये ratio हम निकाल लिए सात ratio नौ, यानी आ गया सात ratio नौ, ठीक है। अब हम लोग क्या नेक्स्ट निकालना था, ठीक है, तो नेक्स्ट निकालना था मान लीजिए चार पैर वाले कितने होंगे, क्या कि आपको क्वेश्चन में चार पैर वाला ही पूछ रहा है, तो चार पैर वाले निकल कितने जाते हैं, आपको पता है कि अस्सी है टोटल, और यहाँ पे चार पैर वाले की संख्या कितना निकल गया, नौ निकल गया है, ठीक है। तो नौ और अपन क्या कर देते, दोनों को ऐड कर देते टोटल, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे हम क्या किए थे, चार पैर वाले का संख्या है कितना, नौ, टोटल कितना है देखिए नौ और सात कितना सोलह, और क्वेश्चन में कितना दिया अस्सी, तो यहाँ से निकल गया हमको पैंतालीस। यानी ये हमको पता हो गया कि चार पैर वाले जानवर पैंतालीस हैं, लेकिन हमको बताना था कि अब बताइए घोड़ों की संख्या। तो इसके लिए एक और डाटा दिया था आपको कि गधे और घोड़ों का ratio दो ratio तीन, तो दो ratio तीन तो हम एज्यूम कर लिए कि एक्स गधे होंगे और दो एक्स जो है घोड़े होंगे, तो दोनों को जोड़ेंगे तो आपका क्या आएगा, पैंतालीस ही आएगा। तो दो एक्स को एक्स के साथ ऐड करेंगे तो तीन एक्स, तीन एक्स जो है पैंतालीस के इक्वल, एक्स यहाँ से पंद्रह निकल गया, ठीक है। और ये आपका आंसर आ गया पंद्रह इंटू दो तीस, ठीक है। क्लियर हो गया होगा सर लोग को। चलिए मेरा टारगेट होता है कि मिनिमम टाइम में आपको जो है सारा चीज़ बता दूं, ठीक है। एक और क्वेश्चन यहाँ पे देख लें, बिल्कुल ईजिली आपसे सॉल्व हो जाएगा, फिर हम लेक्चर को एंड करेंगे। श्याम राम से सात वर्ष छोटा है, उनकी आयु का अनुपात सात ratio नौ है, तो श्याम की आयु क्या है। जो जो क्वेश्चन में दिया है सबसे पहले आपका काम क्या है, तुरंत लिख लेना उसको बिना समय गंवाए। एक दिया है श्याम और एक दिया है राम, ठीक है। क्या बोल रहा है, श्याम राम से सात वर्ष छोटा है, उनकी आयु का ratio कितना है, सात ratio नौ, कोई दिक्कत है, सात ratio नौ दिया है। अब देखिए दे रहा है कि श्याम जो है आपको राम से सात वर्ष छोटा है, राम से श्याम सात वर्ष छोटा है। राम को यदि आप एक्स एज्यूम कर लेंगे तो श्याम कितना आ जाएगा बताएं, श्याम कितना आ जाएगा, एक्स माइनस सात आ जाएगा। कोई दिक्कत? देखिए फिर से मैं लिख देता हूँ, दिया है यहाँ पे कि श्याम जो है राम से सात वर्ष छोटा है, तो हम लोग राम को एज्यूम कर लेते हैं कि राम जो है एक्स ईयर्स का होगा, ठीक है, एज्यूम कर लेते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन श्याम कितना छोटा है, सात वर्ष, तो इसलिए एक्स माइनस सात हो जाएगा। अब जो है सब आपको डाटा तो पता ही है, देखिए तो ratio आपको पता ही है, तो एक्स माइनस सात ratio x equal to कितना दिया है according to question, seven ratio nine. अब मल्टीप्लाई कर दे, आंसर निकल जाएगा, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे। क्वेश्चन में तो दिया है ratio सेवन ratio नाइन, हम लोग का क्या आ रहा है एक्स माइनस सात अपन एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा seven x equal to nine x minus sixty three, नौ सत्ते तिरसठ। अब इसको इधर लेके आए, लेफ्ट साइड में इसको लेके आएंगे तो चिन्ह बदल जाएगा, तो seven x minus nine x ये माइनस टू एक्स हो जाएगा equal to minus sixty three, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से देखें माइनस से minus cancel, x equal to क्या हो गया सिक्सटी थ्री बाई टू, कोई दिक्कत नहीं है, एक्स का वैल्यू निकल गया हमारा। निकालना क्या है क्वेश्चन में आपको देखें, हम्म, श्याम की आयु निकालनी है, तो देखिए श्याम का आयु कौन सा है इसमें, श्याम का आयु कौन है, एक्स माइनस सेवन है, ठीक है। श्याम का माइनस आयु क्या है, एक्स माइनस सेवन है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक्स का वैल्यू निकल ही गया है sixty three upon two minus seven, निकाल ले। अब कैलकुलेशन करना है, आपका आंसर निकल ही जाएगा। देखिए ये सात दूने चौदह हो गया, ठीक है, LCM लेंगे तो दो आ गया, ये तिरसठ ही रह गया, ये सात दूना चौदह, ठीक है, और ये हो गया कितना आ गया आपको, देखिए यहाँ से, तो ये आ गया नाइन, तेरह में से चार गया नौ, एक पाँच में से एक गया चार, उनचास बटे दो, कितना आ गया आंसर आपका, देखें तो ये आ गया टू से टू टू जा फोर, टू फोर जा एट और टू फाइव जा टेन, यानी चौबीस दशमलव पाँच वर्ष आ जाएगा इसका पॉइंट में आंसर आएगा। देखें तो इसका आंसर बन गया चौबीस दशमलव पाँच, ठीक है। तो ऐसे ऐसे ही क्वेश्चन है, आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये सारे जितने मैं क्वेश्चन बताया आपको, आप अपने से इसको सेल्फ जो है एक बार प्रैक्टिस करेंगे, ऐसे मैं एक्सप्लेन करके बता ही दिया, ठीक है। टाइम क्या है, मैं कोशिश करता हूँ कि मिनिमम टाइम में जो है सारी चीज़ एक्सप्लेन कर दूँ, फिर भी मिनिमम टाइम में भी मिनिमाइज करते भी कुछ टाइम लग ही जाता है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क रहा, इसको आप सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर दस देख लें, पी ratio क्यू दिया है, क्यू ratio आर दिया है, आर ratio एस दिया है, तो पी ratio एस निकालना है, निकालेंगे। नेक्स्ट देखें, ए ratio बी दिया है, तो seven A plus three B और seven A minus four B, इसको भी निकालेंगे। और एक नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी का sixty percent equal to Q का एट्टी परसेंट है, तो इसका आप बताएं तो बता सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे परसेंटेज आ गया ना, इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप जो है बेसिक एक हम लोग सीक्वेंस में चल रहे हैं, आप सारे चैप्टर को देख के आएँ, आपको दिक्कत नहीं होगा। अब जिसको परसेंटेज नहीं पता होगा ये क्वेश्चन नहीं बना पाएगा, ठीक है। तो मैथमेटिक्स में क्या होता है कि लिंक होता है एक चैप्टर से दूसरे चैप्टर का। मैं बताया था कि बेसिक पिलर आपके लिए क्या है, नंबर सिस्टम है, इसके अलावा परसेंटेज है, ठीक है। तो ये सब आप chapter S L C M S C F है, इसीलिए मैं तीनों पहले डिस्कस कर दिया। ये तीनों यदि आपको आ गया तो आगे आने वाले चैप्टर में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। अब इस क्वेश्चन को बनाने में क्या है, पी का सिक्सटी परसेंट है, पी का कितना है सिक्सटी परसेंट, ठीक है, इक्वल टू क्यू का कितना दिया है एट्टी परसेंट, ये क्यू है, क्यू का एट्टी परसेंट, तो ratio बताना है तो आप बता नहीं सकते हैं। पी का सिक्सटी परसेंट लिखने का मतलब क्या हो गया साठ बटा सौ, और क्यू का अस्सी परसेंट लिखने का मतलब क्या हो गया अस्सी बटा सौ, ठीक है। ये सौ से सौ कैंसिल हो गया, ये शून्य से शून्य कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्यू है सॉरी, तो ये पी ratio क्यू निकालेंगे आप तो पी ये क्यू लेफ्ट में आ गया, ये एट बाई सिक्स हो गया, देखिए कितना हो गया एट बाई सिक्स, ठीक है, दो चौके आठ, दो तीन छः, चार ratio तीन आ गया, ऑप्शन ए सही, ठीक है। तो आप लोग जो है हम लोग इस यूनिट में क्या क्या देखें एक बार हम इसको रिव्यू कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले आज हम लोग देखें अनुपात क्या होता है, ठीक है, फिर हम लोग देखें समानुपात जो है क्या होता है, यानी ratio ऑफ Proportion की बात कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग इससे रिलेटेड कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन देखें, ठीक है। इसके बाद एक और कंसेप्ट देखे थे, उसको आप जरूर ध्यान रखेंगे कि ए ratio बी दिया है, बी ratio सी दिया है, सी ratio डी दिया है, ठीक है। तो आपको बताना था A ratio B ratio C ratio D क्या होगा, तो इसका हमने तरीका आपको बताया, उसी ट्रिक को आप इस्तेमाल करेंगे, आपका कभी क्वेश्चन जो है गलत नहीं होगा। नेक्स्ट हम लोग क्या देखें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। अच्छा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ही हम लोग तरह तरह के क्वेश्चन देखे, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन देखे, और ये जितने मैं आपको बता दिया इसके अलावा आपको कोई क्वेश्चन नहीं आएगा आपके एग्जाम में। फिर भी यदि किसी को अगर कहीं डाउट होता है, कोई प्रॉब्लम होता है, तो वो लोग जो है ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, मैं उसको मद्देनज़र रखते हुए आपको सेपरेट लेक्चर जो है बना दूंगा। चलिए, तो इस लेक्चर में हम लोग इतना ही रखेंगे, ठीक है। चैप्टर काफ़ी हम लोग अच्छे से फिनिश कर लिए, ठीक है। तो आप जो है सारे लोग क्या करें, इस लेक्चर को अधिक से अधिक लोगों में शेयर करें, ठीक है, क्योंकि शेयर करना क्या है, शेयर करना मीन्स क्या है आपका, शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाता है, लेकिन जो कुछ हैं आपके जैसे लोग, ठीक है, जो एफर्ट नहीं कर सकते हैं, आपको पता ही है आज एजुकेशन क्या है, ठीक है, एजुकेशन मार्केट में एजुकेशन की स्थिति क्या है, तो वो लोग भी क्या कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और यहाँ पे ये जो लेक्चर चल रहा है तो ये जो है अभी क्या है, वन वे कम्युनिकेशन है, मैं पहले ही बताया हूँ, ठीक है, कि लाइव मैं यहाँ पे आपको क्लास नहीं ले रहा हूँ। फिर भी मैं बोला हूँ कि जो भी आपका डाउट होगा हम लोग उसको क्या करेंगे, डाउट का क्लियर करेंगे। ऐसा नहीं कि पढ़ा दिया और फिर आपका हमारा चैप्टर फिनिश हो गया। आपका जो भी क्वेश्चन बनता है, चाहे किसी एग्जाम से रिलेटेड, केवल इस चैप्टर से रिलेटेड होना चाहिए, मैं उस क्वेश्चन को जो है सोल्यूशन जरूर प्रोवाइड करूँगा। तो आप लोग लेक्चर को अधिक से अधिक लोगों में शेयर करें, ठीक है।
अधिक से अधिक लोगों को जो है मदद करें आप। ये एक हमारा प्रयास है और आपका कर्तव्य भी बनता है कुछ, ठीक है। तो आप अपने कर्तव्य का निर्वहन करें, हम अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हैं। पढ़े इसको, रिपीट करके देखें, ठीक है, और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करें, ठीक है, और सब्सक्राइब भी चैनल को ज़रूर कर लें, ठीक है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।